हेलो एवरीवन, नमस्कार, आप सबका स्वागत है let's crack UPSC CSE Hindi में। मैं Lalit Yadav अपनी m laxmikant के चैप्टर नंबर 72 में आपका स्वागत करता हूं। आज की क्लास में हम चैप्टर नंबर 72 को कंप्लीट खत्म कर देंगे। छोटा सा प्यारा सा चैप्टर है, ज्यादा लंबा ज्यादा बड़ा चैप्टर नहीं है, ठीक है। चुनाव कानून, Election Laws के बारे में बेसिकली हम इसमें डिस्कस करने वाले हैं, बातचीत करने वाले हैं। जनप्रतिनिधित्व अधिनियम 1950, जनप्रतिनिधित्व अधिनियम 1951, परिसीमन आयोग, इन तीन चीजों के ऊपर हम थोड़ा सा फोकस रखेंगे, बाकी चीजों को हम नेग्लेक्ट कर देंगे। तो इसलिए ज्यादा लंबी क्लास नहीं होगी, छोटी सी क्लास होगी, मजेदार क्लास होगी। सब लोग आ जाओ लाइव, जितने भी दोस्त हैं जो अभी तक आए नहीं है, टेलीग्राम पर न्योता उनको देना पड़ेगा बाकायदा, है ना। इनविटेशन देने पर ही लोग सारे आते हैं। आ जाओ आ जाओ गुरुओं, सब लोग आ जाओ, स्टार्ट होगी ये क्लास। <laughs> विदाउट इनविटेशन के पहुंचते भी नहीं है। चलिए, तो 71 चैप्टर अपने कंप्लीट हो चुके हैं। आज चुनाव कानून देख लेते हैं, और ये बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं, बेसिक बेसिक चीजें जिनसे प्री में क्वेश्चंस कई बार आ जाते हैं, ठीक है। और प्रीलिम्स में यहां से एक न दो पॉइंट अदर क्वेश्चंस के साथ जोड़कर आपसे पूछ लिया जाता है। तो चलिए क्लास स्टार्ट करते हैं। आपको पीडीएफ चाहिए, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए, पीडीएफ यहां पर आपको अवेलेबल हो जाएगा, ठीक है। Lalit Yadav की पाठशाला टेलीग्राम चैनल है, पीडीएफ मिल जाएगा, क्लास का नोटिफिकेशन मिल जाएगा। अनअकैडमी पर डिटेल में सारे टॉप एजुकेटर्स के साथ पढ़ना चाहते हैं, एग्जाम क्रैक करना चाहते हैं, सिंपल सी बात है, अगर एग्जाम पास करना चाहते हैं अनअकैडमी का कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं, कर लीजिए, पास हो जाओगे बढ़िया तरीके से, अच्छा रैंक मिल जाएगा। अभी बहुत सारे ऑफर्स अनअकैडमी पर चल रहे हैं, जैसे कि दो साल का अगर आप कॉम्बो कोर्स लेते हो तो लगभग पच्चीस परसेंट पैंतीस परसेंट के करीब डिस्काउंट मिल जाता है। ऑप्शनल की टेस्ट सीरीज फ्री मिल जाती है आपको, ठीक है। आपको अनअकैडमी का प्रोमिस मिलता है कि दो साल में कोर्स पूरा करने पर अगर आप एग्जाम क्वालिफाई नहीं करते हैं, दो साल का कोर्स जो ज्वाइन करते हैं, एग्जाम नहीं निकलता है, तो तीसरा साल फ्री में अनअकैडमी आपको पढ़ाएगा पूरी तैयारी। तो इससे ज्यादा बेटर सिक्योरिटी गारंटी और क्या चाहिए आपको, ये आपको मिल रहा है। आपका एक अगस्त से फीस बढ़ने वाली है, तो एक अगस्त तक जो अभी फिलहाल मिनिमम फीस है, नॉर्मल फीस है, उस फीस में सब्सक्रिप्शन हो जाएगा। अस्सी टेस्ट फ्री मिलेंगे, पचास प्रीलिम्स के, तीस मेंस के, तीस हजार रुपए की कीमत के टेस्ट कोर्स के साथ फ्री। वो डिटेल में कोर्सेज होते हैं, बुक्स आपको मिलती हैं, सारी बुक्स आपके घर पर पहुंच जाएंगी, ठीक है। ट्वेंटी बुक का सेट है, तो आपको दाएं बाएं से कुछ और पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, बिल्कुल अपडेटेड नई बुक्स हैं, वो सब आपको मिल जाएंगी इसी कोर्स के साथ। अनअकैडमी पर मंथली बेसिस पर भी पेमेंट कर सकते हो, लोन के थ्रू भी कोर्स ज्वाइन कर सकते हो, यानी महीने महीने अकाउंट से पैसा कट जाएगा। तो लोन का डिटेल जाननी है तो मेरे टेलीग्राम चैनल पर मेरे से संपर्क कर लीजिए, उस पर मैंने डिटेल्स दी हुई है, मेरे कॉन्टैक्ट डिटेल्स भी मिल जाएंगी, वहां पर मेरे को मैसेज कर देना, आपको लोन के लिए फॉरवर्ड कर देंगे, ठीक। ये नए बैच इक्कीस जुलाई से स्टार्ट हो रहे हैं, हिंदी इंग्लिश बाइलिंगुअल, ज्वाइन करोगे सारे बैच मिलेंगे। करना क्या इसके लिए, अनअकैडमी का ऐप आपको डाउनलोड करना है अपने फोन में, लर्निंग ऐप, फिर अपना गोल सेलेक्ट करना है UPSC CSE, फिर ये गेट सब्सक्रिप्शन ग्रीन कलर का है, इसके ऊपर टच करना है, तो उसके बाद आपके सामने अनअकैडमी के सारे कोर्सेज ओपन हो जाएंगे। डायरेक्ट वेबसाइट भी खोल सकते हो अनअकैडमी डॉट कॉम, वहां पर भी आप कर सकते हैं। दो टाइप के कोर्स हैं, एक आइकोनिक एक प्लस। आइकोनिक में आपको अनअकैडमी से एक मेंटर मिलता है जो पर्सनली गाइड करता है, साथ ही आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस आपको एक्स्ट्रा वहां पर मिलती है, जिससे आप आंसर राइटिंग कर सकते हैं। आपको रेगुलर आंसर राइटिंग का फैसिलिटीज आपके लिए वहां पर अवेलेबल करवाई जाता है डिस्कॉर्ड के माध्यम से, तो वो बहुत बेटर है, उसको ज्वाइन करना है। बाकी सारी चीजें सेम है। हाँ, आपको फीस में डिस्काउंट अगर चाहिए तो आप मेरी तरफ से मेरा रेफरल कोड अप्लाई कर सकते हैं, एल वाई लाइव। ये रेफरल कोड याद रखिएगा, L Y L I V E. जब भी कोर्स ज्वाइन करें तो L Y live code apply करके ही करें, चाहे प्लस करें, आइकोनिक करें, ऑप्शनल करें, आपको डिस्काउंट भी मिल जाएगा और हमारी पर्सनल गाइडेंस भी मिलेगी। ऑप्शनल कोर्स भी एल वाई लाइव से आप ज्वाइन कर सकते हैं अलग से सेपरेटली। कभी भी ज्वाइन करें, दो साल से कम का कोर्स फायदेमंद नहीं है, दो साल या उससे प्लस का ही लेना, ताकि आपका रिवीजन हो सके, एग्जाम तक अपडेट हो सके, ये आपका बेनिफिट रहेगा। ठीक है, आइकोनिक कोर्स दो साल के ऊपर का लेने पर आपको इंडिया के बहुत सारे टॉप मेंटर से one on one video call पर डाउट क्लियरिंग, मेंटरशिप, वो फैसिलिटीज आपको हर वीक मिलती है। Unacademy combat L Y live कम कोड लगा करके हर संडे को आप प्ले कर सकते हैं और उससे प्राइजेस जीत सकते हैं वहां पर कुछ। ठीक है, मेरे ये कोर्सेज हैं अनअकैडमी पर और ये मेरा रेफरल कोड है एल वाई लाइव। तो जब भी ज्वाइन करें एल वाई लाइव कोड आपकी कोड टू सक्सेस है, आपकी सफलता का कोड है, इसको अप्लाई करके ले लेना है। आपको एग्जाम पास होने तक प्रॉपर पर्सनल गाइडेंस हम देंगे। ठीक है, पर्सनल गाइडेंस का मतलब समय समय पर आपसे बातचीत होती रहेगी, आप मेरे को कॉल कर पाएंगे, आप मेरे से कुछ भी पूछ पाएंगे, डायरेक्ट मैं आपको समझा पाऊंगा जब भी प्रॉब्लम होगी। ठीक है, उसका मतलब होता ही है। और वो प्रॉपर पर्सनल गाइडेंस आपको एग्जाम पास कराने में बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो वो चीजें हैं। ठीक है, डिस्काउंट तो मिलेगा, सभी टीचर्स की क्लास मिलेगी, जितने भी टीचर पढ़ाते हैं सबकी क्लास मिलेगी, लेकिन मैं आपको प्रॉपर गाइड कर दूंगा। तो ये एल वाई लाइव कोड आपकी सफलता का कोड है, इसको याद कर लीजिएगा। चलिए तो आज के क्लास स्टार्ट करते हैं। चुनाव कानून, कौन कौन से चुनाव कानून है। छोटी सी क्लास होने वाली, ज्यादा लंबी क्लास नहीं होने वाली, क्योंकि बहुत बेसिक सी चीजें हैं। तो कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पर ही हम डिस्कशन करेंगे, बाकी जो पॉइंट्स काम के नहीं है उनको हम स्किप करेंगे। ठीक है, आज की क्लास में इस चैप्टर में कुछ बुनियादी बुनियादी सी चीजें हैं जिनके बारे में हमें जानना है। ठीक, चलिए तो हाउस द जोश, कैसा है भाई जोश? पहले एक बार जोश बता दो आप सभी लोग। हाउस द जोश, जोश हाई है कि नहीं? ये सारे लोग जोश गायब हो गया आप लोगों का, वो आजकल एकदम भाग जाते हो आप सभी लोग, पता नहीं कहाँ हाँ कहाँ पे ही बिजी रहते हैं आप सभी। थोड़ा सा क्लास पर फुल जोश के साथ फोकस कीजिए।
बिल्कुल बिल्कुल यही हाई जोश आपको रखना है, ऑलवेज हाई जोश आपको रखना है। चलिए जी, तो वो अपना कंटेंट स्टार्ट करते हैं। रेगुलर 9 बजे सभी लोग तैयार रहा करें। जब भी हम चुनाव कानूनों की बात करते हैं ना, तो दो तरीके के कानूनों की बात बार बार आती है। एक जनप्रतिनिधित्व अधिनियम 1950 और जनप्रतिनिधित्व अधिनियम 1951 और साथ ही परिसीमन आयोग। इन तीन चीजों का नाम आप बार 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 इंडियन पॉलिटिकल स्ट्रक्चर में देखने को या सुनने को आपको मिलेगा। जब भी इलेक्शन होंगे, चुनाव होंगे, और जब भी चुनाव के समय कोई भी प्रक्रियाएं होंगी तो आपको हमेशा रेफरेंस के तौर पर जनप्रतिनिधित्व अधिनियम इसके बारे में बताया जाएगा। इवन syllabus के अंदर भी जनप्रतिनिधित्व अधिनियम दिया गया है, ठीक है। तो बार बार ये आता है तो आपको समझना पड़ेगा कि इनके अंदर बेसिकली आखिरकार है क्या और क्यों ये कानून बनाए गए, किस लिए ये सारी चीजें की गई। हमारे संविधान में संसद और राज्यों की जो विधायिकाएं हैं उनके संदर्भ में सारे प्रावधान है, स्पष्ट प्रावधान है चीजों के बारे में, लेकिन कुछ चीजें हैं जिनका निर्धारण, जिनकी क्लियरिटी आपको इन कानूनों के माध्यम से मिलती है। फॉर एग्जाम्पल अगर हम बात करते हैं जैसे कि संविधान का अनुच्छेद 81 है और जो 170 है, इसमें संसद और राज्यों की विधानसभाओं में अधिकतम सीटों सीटों की संख्या संबंधी प्रावधान दिए गए हैं। साथ ही उन सिद्धांतों का भी उल्लेख किया गया है जिनके आधार पर लोकसभा तथा राज्यों की विधानसभाओं में सीटों का आवंटन किया जाता है। ठीक है, तो समझिए कि मैक्सिमम सीटें कितनी होंगी संसद में, राज्यों की विधायिकाओं में, ये सब चीजें आप देखते हैं तो आपको आर्टिकल 81 और आर्टिकल 170 में देखने को मिलता है। जैसे विधानसभाओं के लिए सीटों का अधिकतम वो कर रखे है ना, अगर हम अधिकतम बात करते हैं विधानसभाओं की तो अधिकतम कितनी हो सकती है, 500 सीट हो सकती है किसी भी एक विधानसभा में। अगर हम न्यूनतम की बात करें तो अगर न्यूनतम की बात करें तो 60 सीट हो सकती है, है ना। हम यहां पर बात करें विधानसभा की, विधानसभा की, तो ये सारे प्रोविजन तो आपको कॉन्स्टिट्यूशन में देखने को मिल जाते हैं। ऐसे ही विधान परिषद भी होती है स्टेट्स के अंदर, राज्यों के अंदर, और विधान परिषद की जो सीटें हैं वो भी निर्धारित हैं। ठीक है, विधान परिषद की सीटों को किस तरीके से निर्धारित किया जाता है, अगर मैं यहां पर लिखूं विधान परिषद, ठीक, अगर मैं यहां पर लिख देता हूं विधान परिषद, तो ये पीटी के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको इन चीजों के ऊपर फोकस करना चाहिए क्योंकि यहां से सवाल सीधा सीधा पूछ लिया जाता है। एमसीक्यू टाइप के जो भी एग्जाम होंगे वहां से कई बार पूछ लिया जाता है। विधानसभा में अधिकतम सीट कितनी हो सकती है, सबसे ज्यादा विधानसभा सीटों वाला राज्य कौन सा है? इस तरीके के सवाल आते हैं। अपवाद पूछ सकते हैं कि भारत में विधानसभा में न्यूनतम सीटें कितनी हैं, तो 60 है। लेकिन एक चीज समझने की जरूरत है आपको कि 60 सीटें न्यूनतम है, मिनिमम है, लेकिन कुछ एक्सेप्शंस भी हैं, अपवाद भी हैं, ठीक है, अपवाद भी दिए गए हैं। अपवाद का मतलब क्या कि कुछ राज्य ऐसे हैं, कुछ स्टेट्स, कुछ यूनियन टेरिटरीज, केंद्र शासित प्रदेश ऐसे हैं जिनमें जनसंख्या बहुत कम है, विधानसभा है लेकिन जनसंख्या बहुत कम है। अब जनसंख्या कम है तो उनके लिए 60 सीटें बनाना बड़ा मुश्किल हो जाता है, कैसे लाएं, कहां से लाएं। तो ऐसे में उन राज्यों के लिए कम सीटें रखी जाती हैं। जैसे आप देखेंगे पुडुचेरी, सिक्किम, मणिपुर, गोवा, एग्जाम्पल के तौर पर आते हैं ना एक्सेप्शन, सबसे कम सीटें आपको पुडुचेरी में देखने को मिलेंगी इस तरीके से। तो कुछ एक्सेप्शंस भी हैं, उनको हम अपवाद बोलेंगे, ठीक है, उनको बोलेंगे अपवाद। अब आप लोग मेरे प्यारे जितने भी दोस्त हैं जो यहां पर लाइव बने हुए हैं, मैं चाहता हूं कि आप लोग मेरे को कमेंट बॉक्स में बताएं कि विधान परिषद के अंदर अधिकतम सीटें कितनी हो सकती हैं। विधान परिषद के अंदर अगर हम सीटों की बात करें तो अधिकतम कितनी हो सकती हैं और न्यूनतम कितनी हो सकती हैं, मिनिमम कितनी हो सकती हैं और मैक्सिमम कितनी हो सकती हैं। जल्दी से कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिए। तो अधिकतम के लिए कोई फिक्स आंकड़ा हर विधानसभा के लिए ऐसा नहीं किया गया कि भाई जैसे न्यूनतम विधानसभा के लिए कर रखा है ना कि 60 न्यूनतम होगी, विधान परिषद के लिए उसमें एक फॉर्मूला दिया गया है। फॉर्मूला क्या दिया गया है कि भाई जो राज्य है उस राज्य की जो विधानसभा है, ठीक है, उस राज्य की जो विधानसभा है उस विधानसभा में जितने मिनिमम मेंबर हैं, कमेंट बॉक्स में लिखो। आप लोगों को होमवर्क दे रहा हूं मैं, आप लोग वैसे तो सुनते नहीं हो, कहां कहां पर कौन सा आंसर किधर से देख रहे हो। आप लोगों का ये होमवर्क है आज, ये आप लोग करके लाएंगे कि विधान परिषद में मैक्सिमम सीटें कितनी हो सकती हैं, ठीक है। क्या वो विधानसभा की कुल सदस्य संख्या का एक तिहाई हो सकता है, 1/3 सीट हो सकती है, या उनकी सीट फिक्स है 60 है, 90 है, 100 है, या आधी हो सकती है, या कितनी हो सकती हैं, ये सब आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएंगे, आपका काम है, ठीक है। न्यूनतम मैं बता देता हूं, तो न्यूनतम के लिए 40 निर्धारित की गई है कि 40 सीट मिनिमम होनी चाहिए विधान परिषद के लिए। तो इसका मतलब ये बेसिकली बड़े राज्यों में ही विधान परिषद बनाई जाती है। तो ये सारी की सारी चीजें आपको कॉन्स्टिट्यूशन में देखने को मिल जाती हैं। अब ये चीजें तो आपको मिल गई कि कॉन्स्टिट्यूशन में कितनी सीटें हैं विधानसभा के लिए, लोकसभा के लिए, अधिकतम न्यूनतम कितनी हो सकती हैं।
यह भी बता दिया जाता है कि इनमें सीटों का आवंटन किस आधार पर किया जाएगा। किसी राज्य में ज्यादा सीटें क्यों हैं, किसी राज्य में कम सीटें क्यों हैं, तो सीधा सी बात है जनसंख्या को आधार बनाते हैं, पॉपुलेशन को बेस बनाते हैं भाई, जनसंख्या के आधार पर सीटों का निर्धारण होता है, ये सारी चीजें हैं। लेकिन ऐसी सीटों का वास्तविक आवंटन छोड़ दिया गया है जो कि कानून द्वारा प्रदान किया जाता है। वास्तविक आवंटन का मतलब समझिए भाई, इन्होंने बता दिया अधिकतम कितनी हो सकती है, न्यूनतम कितनी हो सकती है, लेकिन यह जरूरी नहीं है कि 500 सीट विधानसभा में कहा है कि अधिकतम हो सकती है तो 500 ही सीटें रखें आप हर राज्य में, ठीक है। यह कानून जनप्रतिनिधित्व अधिनियम 1950 इसके माध्यम से तय होता है कि कितनी सीटें हो सकती हैं, कितनी सीटें रहेंगी एक राज्य के अंदर, ठीक है, और वो जनसंख्या के आधार पर फिर चीजें डिसाइड की जाती हैं। Maximum number of seat given कहां पर है? संविधान में, लेकिन वास्तविकता में कितनी होंगी, 500 होंगी, 400 होंगी, 200 होंगी, 100 होंगी, 60 होंगी, 70 होंगी, ये कौन निर्धारित करेगा? ये जनसंख्या के आधार पर निर्धारण होगा। को किस बेस कहां से बनेगा? जनप्रतिनिधित्व अधिनियम 1950, ठीक है, यहां से ये चीजें निर्धारित होती हैं। अब उसी प्रकार अनुच्छेद 171 किसी राज्य की विधान परिषद में अधिकतम एवं न्यूनतम सीटों का प्रावधान करता है और उन विधियों का भी उल्लेख करता है जिनका उपयोग कर सीटें भरी जाएंगी। सेम चीज जो अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको डिस्कस किया कि अधिकतम न्यूनतम सीटें मैंने बताई दी थी, वो भी आर्टिकल 171 में आपको मिल जाएगा, ठीक। लेकिन यहां पर भी ऐसी प्रत्येक विधि से वास्तव में कितनी सीटें भरी जाएंगी ये कानून पर छोड़ दिया, ठीक। संविधान और कानून इन दोनों में अंतर है, ठीक है। संविधान मतलब जो हमारा नियमों का जो पुलिंदा है, जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है, उसमें जो आर्टिकल है वो, और कानून, कानून का मतलब एक्ट, जो संसद एक्ट बनाती है, किसी विधेयक को पास करके फिर वो एक्ट बनता है, एक्ट अधिनियम बनता है, उस अधिनियम को हम कानून की श्रेणी में रखते हैं। तो कितनी सीटें होंगी न्यूनतम और अधिकतम, ये तो संविधान ने तय कर दिया, लेकिन वास्तविक संख्या कितनी होगी? वास्तविक संख्या मतलब जैसे अधिकतम बता दिया कि 60 है, फॉर एग्जांपल मान लेते हैं 60 है, लेकिन जरूरी नहीं है ना कि भारत के सारे राज्य एक जैसे हैं। भारत के 28 राज्य, किसी राज्य में जनसंख्या बहुत अधिक हो सकती है, किसी में कम हो सकती है, किसी में मध्यम हो सकती है। अब सब में तुम 60 सीटें तो रखोगे नहीं, एक इक्वल बेसिस पर सीटों का बंटवारा करोगे। तो वास्तविक रूप में किसी राज्य में कितनी सीटें होंगी रियलिटी में, उसका निर्धारण कानून करता है, एक्ट करता है। और ये एक्ट आपके सामने है, जनप्रतिनिधित्व अधिनियम 1950, ठीक है। तो सीटों के आवंटन के उद्देश्य से इसका प्रमुख रूप से काम किया जाता है। तो कभी भी आपसे प्रारंभिक परीक्षा में यह पूछ लिया जाए कि लोकसभा और विधानसभा में सीटों का आवंटन कौन से अधिनियम के माध्यम से किया जाता है, तो आवंटन बंटवारा कितना सीट होगी कितनी नहीं होगी, वो बंटवारा जनप्रतिनिधित्व अधिनियम 1950 इसके तहत होता है। ठीक है, क्लियर। ये थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स सी चीज है, लेकिन इसको समझने की कोशिश करना है। ये रूल्स हैं, कुछ रूल्स हैं, नियम है, कायदे कानून है, तो नियम और <laughs> कायदे कानूनों को थोड़ा सा दिमाग पे प्रेशर डाल करके फिर समझना है। इस क्लास को थोड़ा दो दो तीन तीन बार देखना तो आपकी चीजें थोड़ा सा अंडरस्टैंडिंग आपकी बनेगी, थोड़ी चीजें समझ में आने लगेंगी। बेसिकली जनप्रतिनिधित्व अधिनियम 1950 जो है वो सीटों के आवंटन से संबंधित है और इसमें कुछ एक्स्ट्रा और भी चीजें हैं, उनको हम देख लेते हैं। ठीक है, अधिनियम राष्ट्रपति को यह शक्ति प्रदान करता है कि वे चुनाव आयोग से परामर्श करके लोकसभा तथा राज्यों की विधानसभाओं एवं विधान परिषदों की सीटें भरने के लिए विभिन्न चुनाव क्षेत्रों की संख्या को सीमित कर सकते हैं। इसमें भी पावर जो है राष्ट्रपति के पास होती है, लेकिन निर्वाचन आयोग से सलाह करना, एडवाइस लेना मैंडेटरी है। ठीक है, उसके साथ सलाह मशविरा करके सीटों की संख्या को सीमित यहां पर किया जा सकता है। इसके साथ साथ आप कई बार आप पूछते हैं कि भाई निर्वाचक, इलेक्टोर, आपको पता होगा ना, तो निर्वाचकों के बारे में कि आपको वोट देने का अधिकार की जब आप बात करते हैं, जब आप राइट टू वोट की बात करते हैं कि वोट कौन दे सकता है, इसका निर्धारण कैसे करेंगे? आपको यह तो पता है कि भारत में सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार है, 18 साल के होकर के आप वोट डाल सकते हैं, लेकिन और भी तो क्राइटेरिया है। भारत का नागरिक होना चाहिए, ठीक है, और क्या होना चाहिए, किसी राज्य के किसी विधान किसी क्षेत्र में उसमें आप मतदाता सूची में आप पंजीकृत मतदाता होने चाहिए, ठीक है, इस तरीके की चीजें। तो ये बेसिक बेसिक ये बुनियादी कानून ये कौन बताता है, ये कौन बनाता है? ये बनाता है 1950 का अधिनियम, जनप्रतिनिधित्व अधिनियम 1950। यहां से ही आपको पता चलती है कि कौन वोट दे सकता है, वोटर कौन होगा भारत के अंदर। तो हमें जो वोट देने के बारे में जो अधिकार और चीजें पता चलती हैं वो इसके माध्यम से पता चलती हैं। ठीक है, कि लोकसभा चुनाव क्षेत्रों और विधानसभा विधान परिषद चुनाव क्षेत्रों के निर्वाचकों के निबंधन का प्रावधान करता है और ऐसे निबंधन के लिए योग्यताओं एवं अयोग्यताओं का भी, यानी कि वोटर कौन है, क्या हम लायक हैं कि नहीं वोट डालने के लिए, क्या हम विधानसभा में अपने ही राज्य की जो विधानसभा है उसमें वोट डाल सकते हैं, किसी दूसरे राज्य की विधानसभा में भी जाकर के डाल सकते हैं, है ना। ये बताया जाता है ना कि आप जिस राज्य के उसी राज्य की विधानसभा के इलेक्शन में वोट डाल सकते हैं जहां की आप मतदाता सूची में पंजीकृत हैं। अगर आप हैं महाराष्ट्र के, ठीक है, महाराष्ट्र की मतदाता सूची में, विधानसभा की मतदाता सूची में आपका नाम जुड़ा हुआ है, लेकिन आप चाह रहे हैं कि वोट डाल करके आ जाऊं तमिलनाडु के विधानसभा इलेक्शन में, तो ऐसा भी नहीं हो सकता। यह निर्धारित कौन करता है? ये यही निर्धारित करता है, ठीक है, कि आप वोट वहीं डालोगे, उसी राज्य में डालोगे, उसी विधानसभा में डालोगे, उसी क्षेत्र में डालोगे जिसमें आप पंजीकृत मतदाता हो। आप मान लेते हैं एक एग्जाम के तो एक एग्जाम्पल के तौर पर, जैसे ये एक राज्य है, इस राज्य में ये कुछ विधानसभा के क्षेत्र हैं, एक, दो, तीन, चार और पांच। अब आपका नाम जो है ना वो रजिस्टर्ड है नंबर एक में। मान लेते हैं कि आपका नाम है, क्या नाम रखें भाई आपका नाम, आपका नाम रख देते पहलवान सिंह, ठीक है, पहलवान सिंह नाम का एक व्यक्ति है, पहलवान सिंह नाम का एक व्यक्ति है भाई। अब वो एक राज्य है, उस राज्य का नाम है, राज्य का नाम रख लेते हैं, फॉर एग्जांपल ले लेते हैं हम यहां पर बिहार, और एक हाइपोथेटिकल सिचुएशन ले रहे हैं, वास्तविक ऐसे मत लो सोचना कि बिहार इतना सा कैसे इस तरीके से मैप नहीं है, एक समझाने के दृष्टिकोण से बता रहा हूं। मान लेते हैं कि बिहार है, अब बिहार में विधानसभा की मान लेते हैं, मान लेते हैं कि केवल पांच है, पांच नहीं वो बहुत ज्यादा है वहां पर, लेकिन उदाहरण के तौर पर मान लेते हैं कि पांच विधानसभा की सीटें हैं, उन निर्वाचक क्षेत्रों को बांटा हुआ है। अब पहलवान सिंह नाम का एक व्यक्ति है, वो एक नंबर निर्वाचन क्षेत्र में यहां पर, यहां का पंजीकृत मतदाता है, यहां पर मतदाता है, यानी कि यहां की मतदाता सूची में उसका नाम है। तो ये कहां वोट डालेगा? ये केवल एक में ही वोट डालेगा, केवल यही डाल सकता है, इसमें नहीं डाल सकता, इसमें नहीं डाल सकता, इसमें नहीं डाल सकता, इसमें नहीं डाल सकता। ये कानून के माध्यम से तय किया गया है, ठीक है। संविधान में तो बताया गया कि आप वोट दे सकते हो लोकसभा में और उसमें, लेकिन कहां दे सकते हो, कैसे दे सकते हो, किधर नहीं दे सकते, ये आपको बताया जनप्रतिनिधित्व अधिनियम 1950, 1950, उसने आपको क्लियर किया है, ठीक है। तो ये डिसाइड किया कि आप जिस क्षेत्र के पंजीकृत मतदाता हैं वहीं पर ही वोट डालेंगे, ये जनप्रतिनिधित्व अधिनियम 1950 उसकी देन है, ठीक है, सिंपल सी चीज है। तो ये एक आपको समझ लेना है वोटर कि आपके वोटर के जो क्या क्या एलिजिबिलिटी है, क्राइटेरिया है, योग्यता और अयोग्यता, वो आपको देखना है, ठीक है। अब इसके साथ साथ अगर हम बात करें यहां पर कि अधिनियम मुख्य रूप से क्या-क्या प्रावधान करता है, लोकसभा, राज्यों की विधानसभाओं एवं विधान परिषदों में सीटों का आवंटन, तो ये लाइन आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसको आप अंडरलाइन कर लेना, नोट्स बना लेना, ये आपका नोट्स हो जाएगा।
संसदीय विधानसभा एवं विधान परिषद निर्वाचन क्षेत्रों का परिसीमन, डीलिमिटेशन। तो डीलिमिटेशन को अलग से सेपरेटली हम समझेंगे, अब इसके बाद डीलिमिटेशन ही आने वाला है, ठीक है। इसको हम डिलिमिटेशन कमीशन के साथ ही समझेंगे। अगला जो एक दो के बाद आएगा तो डिलिमिटेशन आएगा कि परिसीमन आयोग कैसे है, निर्वाचक क्षेत्रों का निर्धारण कैसे करता है, ठीक है, किन आधार पर सीटों का निर्धारण करता है, सीटें रिजर्व कौन करता है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। तो वो परिसीमन आयोग जो है वो भी जनप्रतिनिधित्व अधिनियम 1950 का सहारा लेते हुए ये सारा का सारा काम करता है। अब इसमें कुछ और भी काम है, प्रमुख काम है। मैंने आपको इलेक्शन वाला, चुनाव वाला चैप्टर पढ़ाया था, इससे पहले जो चैप्टर हुआ था वो चुनाव वाला निर्वाचन का चैप्टर था। उसमें हमने देखा था कि भारत में चुनाव की प्रक्रिया कैसे होती है, है ना, और चुनाव की प्रक्रिया में कौन कौन से अधिकारी होते हैं, जैसे निर्वाचन अधिकारी कौन है, मुख्य निर्वाचन अधिकारी कौन होगा, जिले के स्तर पर जिला निर्वाचन अधिकारी वो कौन होगा, कौन नियुक्त करेगा, उसकी शक्तियां क्या होगी, किस काम को करेगा, कैसे करेगा, ये सारी की सारी चीजें भी यहां पर आपको जनप्रतिनिधित्व अधिनियम 1950 में दिया जाता है। मतदाता सूची तैयार करना, कि मतदाता सूची तैयार कैसे करी जाएगी, कौन कौन तैयार करने में भूमिका निभाएगा, किन व्यक्तियों का नाम डलेगा, किन व्यक्तियों का नाम हटेगा, ये सारी चीजें भी जनप्रतिनिधित्व अधिनियम 1950 के माध्यम से दी गई हैं। ठीक है, आपसे पूछ लिया जाए कि भारत में मतदाता सूची तैयार करने का काम निम्नांकित में से किन, ये निम्नांकित में से किस कानून के तहत किया जाता है, कौन से एक्ट के तहत किया जाता है, तो उसमें जनप्रतिनिधित्व अधिनियम 1950 1950 इसको आपको लगा देना है। ठीक है, इसमें कुछ चीजें आपको मेमोराइज करनी पड़ेंगी, बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो ज्यादा एक्सप्लेन करने वाली है ही नहीं, मेमोराइज करने जैसी है, तो आपको याद भी करना पड़ेगा। ठीक है, आपको वो भी करना पड़ेगा, रेडी भी करना पड़ेगा। ठीक है, चलिए आगे, राज्यसभा में संघीय क्षेत्रों के प्रतिनिधियों द्वारा भरी जाने वाली सीटों के बारे में प्रक्रिया का निर्धारण, यानी कि राज्यसभा के अंदर अगर आप देखते हैं तो राज्यों से और केंद्र शासित प्रदेशों से दोनों से सदस्य जहां पर विधानसभा है वो लोग राज्यसभा के एमपीज को चुनते हैं। अब उनकी प्रक्रिया कैसे होगी, चुनने का प्रक्रिया क्या रहेगी, वो प्रक्रिया का निर्धारण भी यहीं से होता है। ठीक है, विधान परिषद के चुनाव के उद्देश्य से स्थानीय प्राधिकारी, ठीक है, दीवानी न्यायालय और सिविल कोर्ट को छोड़ देना, ये सब चीजें उससे होती हैं। बेसिकली दो चीजें आपको ध्यान रखनी है कि वोटर कौन होगा, वोट कैसे देगा, किस तरीके से देगा, अधिकार क्या होंगे, ठीक है, सीटों का आवंटन कैसे होगा, कितनी सीटें किस राज्य में रहेंगी, चुनाव अधिकारी उनके क्या कार्य रहेंगे, वो किस तरीके से भूमिका निभाएंगे, मतदाता सूची कैसे तैयार करेंगे, ये काम जनप्रतिनिधित्व अधिनियम 1950 के तहत किया जाता है। ये तीन चार बिंदु लिख लेना, बस खत्म काम, उसके बाद ज्यादा इसमें जाने की जरूरत नहीं है। ये इंपॉर्टेंट है जनप्रतिनिधित्व अधिनियम 1951, आरपीए एक्ट इसको बोलते हैं, ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है। यहां से क्वेश्चंस जो हैं ज्यादा संख्या में पूछे जाते हैं और यहां पर इसका दायरा भी थोड़ा सा वास्ट है, खास करके सदस्यों की अयोग्यता को लेकर के। उसमें 1950 में हमने वोटर जो वोट डालते हैं उनकी योग्यता और अयोग्यता के बारे में देखा। यहां पर जो इलेक्शन में लड़ते हैं, है ना, जो हमारे उम्मीदवार हैं, जो हमारे साहबजादे हैं, जो हमारे माननीय होते हैं, जो इलेक्शन के टाइम आप लोगों के सामने आते हैं, वो प्रकट होते हैं, एकदम से अवतार लेते हैं, अवतरित होते हैं धरती के ऊपर, ये उनके बारे में है कि उनके लिए क्या योग्यता रहेगी, क्या निर्भरता रहेगी, कैसे हटा सकते हैं, क्या क्या चीजें, उसके प्रावधान इसमें ज्यादा हैं। हालांकि और भी चीजें हैं, वो भी समझ लेते हैं। अब देखिए इसमें लिखा है कि जनप्रतिनिधित्व अधिनियम 1950 में चुनावों से संबंधित सभी प्रावधान नहीं थे, बल्कि इसमें लोकसभा, राज्यों की विधानसभाओं के सीटों के आवंटन की तथा चुनाव क्षेत्रों के सीमांकन की ही व्यवस्था की गई, दो ही चीजें थी। इसके अलावा मतदाता की अर्हता और मतदाता सूचियों के निर्माण का भी प्रावधान किया गया था। यही सेम चीज है, चार ही चीज है। तो जनप्रतिनिधित्व अधिनियम 1950 को पढ़ना है तो 1951 की इन दो तीन लाइनों को लिख लेना है, ये आपका नोट्स हो गया। 1950 के बारे में इतनी ही चीजें आपको ध्यान रखनी है, चार पॉइंट में चार काम खत्म, नोट्स आपके रेडी, ठीक है, 1950 का रेडी। लेकिन अब इसमें संसद के दोनों सदनों यानी कि लोकसभा और राज्यसभा, दो सदन है ना भाई, लोकसभा और राज्यसभा, तथा प्रत्येक राज्य की विधानसभा एवं विधान परिषद, इनके चुनाव, इन सदनों के लिए अर्हता, अयोग्यता, भ्रष्ट आचरण तथा अन्य चुनाव संबंधी प्रावधान, चुनाव संबंधी विवादों पर निर्णय, ये सब बाद में अपनाए जाने वाले उपायों पर छोड़ दिया। इनिशियल वो चीज बताने के बाद उन्होंने कहा कि ठीक है, इन चीजों का निर्धारण बाद में करेंगे, दोबारा सा नया एक्ट बना करके करेंगे। तो 1951 जनप्रतिनिधित्व अधिनियम 1951 वो एक्ट बनाया गया इन सब चीजों के निर्धारण के लिए, ठीक है, कि भाई कौन इलेक्शन में लड़ने के लिए योग्य होगा, कौन निर्भर रहेगा, इलेक्शन जीतने के बाद किस आचरण के आधार पर उसको रफा दफा किया जा सकता है, उसकी सदस्यता छीनी जा सकती है, उसकी सदस्यता से हटाने के लिए कौन प्राधिकारी होगा, ये सारी की सारी चीजें आपको यहां पर इसमें देखने को मिलती हैं, ठीक है। चलिए।
चलिए आगे चलते हैं नेक्स्ट चीज पर। इसलिए इन बिंदुओं पर प्रावधान के लिए उन्नीस सौ इक्यावन का अधिनियम पारित किया गया। इसमें मोटे मोटे तौर पर क्या होगा कि संसद और राज्य विधायिकाओं के लिए अर्हताएं एवं अयोग्यताएं ये बताई गई हैं। सिंपल सी चीज है कि संसद के लिए कौन खड़ा हो सकता है। आपसे आपको ये तो पता है कि मान लेते फॉर एग्जाम्पल कि लोकसभा के इलेक्शन होने हैं, तो आप उसमें वोटर भी हो सकते हैं और आप उसमें उम्मीदवार भी हो सकते हैं, दोनों बनने का आपको अधिकार है। ठीक है कि आप इलेक्शन में खड़े भी हो सकते हैं, नहीं खड़ा होना चाहते, किसी को वोट देना चाहते तो वोटर भी बन सकते हैं। लेकिन क्या आपको पता है कि आप अगर किसी इलेक्शन में उम्मीदवार बनना चाहते हैं, वोटर बनना चाहते, वो कैंडिडेट बनना चाहते हैं, चुनाव लड़ना चाहते हैं, तो उसके लिए भी कुछ योग्यताएं हैं, कुछ चीजें निर्धारित की गई हैं। जैसे कि भारत का नागरिक होना चाहिए, कौन निर्धारित करेगा? उन्नीस सौ इक्यावन का अधिनियम। ठीक है, दिवालिया नहीं होना चाहिए, पागल नहीं होना चाहिए, मेंटल नहीं होना चाहिए दिमाग से, ठीक है, भ्रष्ट नहीं होना चाहिए, दो दो से अधिक साल की सजा उस उसके ऊपर नहीं होनी चाहिए, गंभीर आरोप, इस तरीके की चीजें, है ना, ये सारी की सारी चीजें उनको अयोग्य बनाती है किसी भी व्यक्ति को चुनाव लड़ने से। अगर ये होंगी तो वो चुनाव नहीं लड़ पाएगा। तो इसका निर्धारण उन्नीस सौ इक्यावन का जनप्रतिनिधित्व अधिनियम जो है वो करता है। ठीक है, ये आपको यहां पर मिलता है। तो जब भी देखेंगे तो सदस्यों को चुन दो तरीके की हैं, इस चीज को समझिएगा। भारत में अगर मैं बात कर लेता हूं आपको समझाने के लिए, सबसे पहली चीज समझिएगा आप लोग यहां पर, सदस्यों की निर्भरता की अगर हम बात करते हैं ना, अयोग्यताएं, तो अयोग्यताओं के लिए दो तरीके के प्रावधान हैं। एक जिसको आप जनप्रतिनिधित्व अधिनियम, ठीक है, जन प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन, नाइनटीन फिफ्टी वन बोलते हैं। अब इसके तहत कोई भी निर्धारण होगा, किसी भी सदस्यता की अयोग्यता का निर्धारण किया जाएगा, तो वो कौन करेगा? वो राष्ट्रपति करेगा। ठीक है, प्रेसिडेंट करता है, राष्ट्रपति करता है, निर्वाचन आयोग की सलाह से राष्ट्रपति करता है। लेकिन क्या भारत में सदस्यों की अयोग्यता, उनसे सदस्यता छीने जाना, उनके आधार केवल जनप्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन में ही है? तो इसका जवाब रहेगा नहीं। एक और भी कानून है जिसको आप आगे पढ़ने वाले हैं, जिसको हम बोलते हैं दल बदल अधिनियम। दल बदल, ठीक है, कब? दल बदल अधिनियम 85 का, ठीक है, 1985। उसमें स्पीकर जो स्पीकर होता है वो इस चीज के ऊपर निर्णय लेता है कि संबंधित सदस्य को दल बदल कानून के तहत अयोग्य घोषित किया जाए कि नहीं किया जाए। तो हमारे जो संसद के जो सदस्य हैं, है ना, उनकी निर्भरता दो आधार पर तय की जाती है। उनकी सदस्यता दो कानूनों के माध्यम से छीनी जा सकती है। एक जनप्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन, उसमें राष्ट्रपति का निर्णय फाइनल होता है निर्वाचन आयोग के परामर्श से। सेकंड दल बदल अधिनियम, जिसमें स्पीकर का डिसीजन फाइनल है, ठीक है, वो स्पीकर लेता है इस चीज को डिसीजन। तो ये दो चीजें हैं आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। इन निर्भरता और इनके लिए संविधान में प्रावधान नहीं है बल्कि कानून में प्रावधान दिया गया है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, नेक्स्ट पर चलते हैं। आम चुनावों की अधिसूचना, आपने ये भी देखा था कि आम चुनाव, हमने निर्वाचन वाला चैप्टर देखा था, तो चुनाव प्रक्रिया प्रारंभ कब होती है भारत में? जब चुनाव की अधिसूचना जारी कर दी जाती है, है ना। मान लेते हैं कि लोकसभा आम चुनाव करना है लोकसभा का, तो पहले लोकसभा विघटित हो जाएगी, फिर आम चुनाव की अधिसूचना जारी कर दी जाएगी, बता दिया जाएगा कि हाँ भैया अब चुनाव होने वाले हैं, फिर सरगर्मियां होने लगेगी, मामला तेज होने लगेगा, सब लोग सारे पार्टियां लग जाएंगी चहल पहल में, इलेक्शन जीतना है। तो वो चुनाव की अधिसूचना कैसे होगी, क्या होगी, किस तरीके से होगी, वो सारे प्रोसेस भी आपको आरपी एक्ट 1951 के अंदर देखने को मिलते हैं, ठीक है। चुनाव संचालन के लिए जो प्रशासनिक मशीनरी है वो, राजनीतिक दलों का जो निबंधन है वो, ये भी आपको यहां पर देखने को मिलेगा। पॉलिटिकल पार्टीज, ठीक है, चुनावों का संचालन, चुनाव संबंधी विवाद, ठीक है, भ्रष्ट चुनाव संबंधी विवाद का मतलब जैसे इलेक्शन हुआ किसी एक जगह पर, दो कैंडिडेट उनको आपस में एक दूसरे के खिलाफ तगड़ी फाइट मिली, एक हार गया एक जीत गया, तो दूसरे ने आरोप लगा दिया कि भाई ये तो गलत तरीके से धांधली करके जीता है, बूथ कैप्चरिंग करके जीता है, या लोगों को बहला फुसला करके, या इलेक्शन के टाइम चुनाव वाले दिन लोगों को भ्रष्ट आचरण के माध्यम से रिश्वत दे करके, पैसा दे करके वोट खरीदे, यानी कि वो विवादास्पद तरीके से जीता है। तो ऐसे चुनावों के लिए चुनाव याचिका लगाई जाती है, ठीक है, चुनाव याचिका। और ऐसी चुनाव याचिका आप हाईकोर्ट में ले जाते हैं, ठीक है। इसका निर्धारण भी यहीं से ही है कि हाईकोर्ट में जाएंगी चुनाव संबंधी विवाद जो है, चुनाव संबंधी जो याचिकाएं हैं, और फिर हाईकोर्ट का डिसीजन होगा कि भैया ये सही है कि नहीं। अगर सही होगा तो चुनाव मान्य हो जाएगा, गलत होगा तो वहां पर दोबारा से चुनाव हो जाएगा। फिर हाईकोर्ट से ऊपर सुप्रीम कोर्ट में जो अपील होती है, उस अपील का प्रावधान वो सब भी इसमें ही आपको देखने को मिलता है। भ्रष्ट आचरण एवं चुनावी अपराध, ये सेम, ये एक्सप्लेन ऑलरेडी कर ही दिया है। भ्रष्ट आचरण, मान लीजिए आप चुने गए, आप बन गए संसद के सदस्य, सांसद बन गए भाई। अब सांसद बनने के बाद आप वहां पर तबाही मचाए हुए हैं, आपको लगता है कि जो दुनिया में है सब कुछ आप ही हैं, बाकी लोग तो ऐसे हैं, जनता तो बेवकूफ है, लूट लो जैसे भी लूटना है, है ना। पता चले जैसे आजकल कई सारे क्राइम क्रिमिनल केसेस में फंस जाते हैं ना, सांसद बन गए, विधायक बन गए, फिर उनके ऊपर आरोप लगता है कि फलाना फलाना स्त्री के साथ उन्होंने गलत व्यवहार किया, है ना, जैसे बलात्कार का, इस तरीके की हत्या के, अब किसी का मर्डर कर दिया, हत्या कर दी और वो प्रूफ हो गया और वो साबित हो गया कि हाँ भाई इसने मर्डर किया है, तो वो सीट पर थोड़ी बना रहेगा, उस सीट से उसको हटा दिया जाएगा। ठीक है, ये अपराध हो गया। इसका निर्धारण किसने किया कि किस अपराध के ऊपर, कौन से आरोप के ऊपर, कौन सी सजा के ऊपर उसको हटाया जाएगा? उन्नीस सौ इक्यावन के अधिनियम ने किया। पैसा लेते, गड़बड़ी करते हुए, गबन करते हुए आ गया, है ना, भ्रष्टाचार किया। सरकार ने कोई पॉलिसी लगा, बनाई किसी एक राज्य अपने क्षेत्र में, निर्वाचन क्षेत्र में जहां से वो सांसद है, वहां पर खूब मोटा पैसा आया और उस मोटे पैसे से गांव के लोगों का विकास करना था, लेकिन उसका विकास गांव के लोगों का ना होकर के हमारे माननीय सांसद जी का हो गया, है ना, उन्होंने अपना विकास कर लिया। ये मोटा, ये गबरू, है ना, ये गला डबल हो गया यहां से, गोल गोलू मोलू गाल और ये गोलू मोलू पेट, है ना, और ऐसे ऐसे चलता धड़ धड़, तो बेसिकली गबन कर लिया, भ्रष्टाचार कर लिया। तो ऐसे भ्रष्टाचार का मामला अगर साबित हो गया तो उनको हटाया जाएगा। किस तरीके के मामले में हटाया जाएगा? क्या केवल आरोप लगाने भर से हटा सकते हैं या साबित होने पर हटाया जाएगा? ये सारे के सारे प्रावधान इसी एक्ट के अंदर है, 1951 के एक्ट के अंदर है। ठीक है, भ्रष्ट आचरण, चुनावी अपराध, सदस्यों की अयोग्यता संबंधी जांच से संबंधित निर्वाचन आयोग की सदस्यता। अयोग्यता जैसे मैंने बताया था ना कि क्या क्या उसके लिए योग्य होना चाहिए, भारत का नागरिक होना चाहिए, पंजीकृत मतदाता होना चाहिए, भारत में किसी भी क्षेत्र में पंजीकृत मतदाता होगा, वोटर होगा, तभी वो इलेक्शन भी लड़ सकता है। ठीक है, पागल दिवालिया नहीं होना चाहिए, और भी कई सारी घोषणाएं करते हैं वो, वो सब इसके आधार पर इनकी होती है। अगले पर चलते हैं, नेक्स्ट, उपचुनाव तथा रिक्तियां भरने की समय सीमा। भारत में है उपचुनाव और रिक्ति भरने की, कि सीट खाली होगी छह महीने के अंदर इलेक्शन होगा, सिक्स मंथ का है ना, उपचुनाव होगी या कोई रिक्तियां होगी तो छह महीने का समय है, है कि नहीं? मान लेते हैं इलेक्शन हुआ, इलेक्शन में कोई व्यक्ति सांसद बन गए, अब वो सांसद तो बन गए, लेकिन हो सकता है कि परेशान हो जिंदगी से, तंग हो, मजा नहीं आ रहा हो राजनीति से, संन्यास लेने का मन हो, है ना, मूड बन गया कि अब तो संन्यासी बन गए कि भाई दुनिया जीने नहीं देती है। जैसे आप लोगों की शिकायत होती है, कई लोग आजकल डायरेक्ट फोन करके मेरे से यही पूछ रहे होते हैं कि सर प्रेम हो गया है, है ना। अब प्रेम, जिससे प्रेम हो गया है वो मेरे से भी प्रेम करता है, दूसरे से भी प्रेम करता है। अब भाई अब <laughs> कितनों से करोगे, अब क्या करें, ना छोड़ा जाता है ना पकड़ा जाता है। अरे तो भाई एक डिसीजन ले लो, खत्म करो बात, या तो छोड़ लो या पकड़ लो, है ना। तो मान लेते हैं कि एक निर्वाचन, एक सांसद हैं, वो बने, इलेक्शन जीते, थोड़े दुखी हो गए, परेशान हो गए, किसी मानसिक रूप से परेशानी हुई, सीट से त्याग पत्र दे दिया, लोगों ने परेशान किया, सीट से त्याग पत्र दे दिया, खाली होगी सीट। या हो सकता है कि ऐसा ना हो, लेकिन हो सकता है कि भाई डेथ हो गई हो, मृत्यु हो गई हो, है ना, पत्नी ने ही सर फोड़ करके खल्लास कर दिया हो। नहीं, हीरो बनता हो पत्नी के सामने तो आजकल पत्नियां बड़ी खतरनाक होती हैं, बेलन और डंडा लिए रखती हैं, धड़ाक गया भाई काम तमाम। <laughs> तो फॉर बेसिकली कहने का मतलब कैसे भी सीट खाली हो गई भाई, कुछ भी करके सीट खाली हो गई। अब जब वो सीट खाली हो गई तो हमेशा खाली थोड़ी रहेगी, वेस्ट थोड़ी जाएगी भाई, एक एक सीट कीमती है। तो उस पर इलेक्शन कितने टाइम में होगा और कैसे होगा, वो टाइम लिमिट क्या है, तो वो टाइम लिमिट तय होती है उन्नीस सौ इक्यावन के अधिनियम से। नाइनटीन फिफ्टी वन का जो एक्ट है जनप्रतिनिधित्व अधिनियम, इसके माध्यम से होता है, ठीक है, ये यहां पर की जाती है। अब यही नहीं, छह महीने की समय सीमा है, इसके साथ साथ यह भी बताया गया है कि अगर मान लेते हैं कोई व्यक्ति साढ़े चार साल, है ना, साढ़े चार साल का कार्यकाल पूरा कर चुका, अब ये कार्यकाल पूरा हो गया, अब इस कार्यकाल के बाद इसकी सीट जो है वो खाली हो जाती है। ये वही सेम त्याग पत्र दे दिया, डेथ हो गई, सीट खाली हो गई, कुछ भी हो गया, सीट खाली हो गई, तो उसके कार्यकाल पूरा होने में छह ही महीने बचे हैं या छह से कम महीने बचे हैं, तो ऐसे में वहां पर उपचुनाव नहीं होगा, बाई इलेक्शंस जिसको आप बोलते हैं। उस ऐसे में जब जो सामान्य आम चुनाव होंगे तभी उसकी सीट पर भी चुनाव हो जाएगा। लेकिन अगर उसका कार्यकाल छह महीने से अधिक बचा हुआ है, मान लेते हैं एक साल के लिए बचा है, दो साल के लिए बचा है, ढाई साल के लिए बचा है, तीन साल के लिए बचा है, तो उपचुनाव हो जाएंगे, ठीक है, सिंपल सी चीज है। तो ये कानून, ये व्यवस्थाएं आपको जनप्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन के अंतर्गत दी गई हैं। ये जितने भी ये चीजें आप पढ़ते हैं। अभी एक लेटेस्ट एग्जांपल देखना, अभी ममता बनर्जी का उदाहरण है पश्चिम बंगाल में। ममता बनर्जी पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री बनी है। अब वो विधानसभा की सीट में इलेक्शन में वहां तो हार गई, विधा-, विधायक नहीं है, लेकिन क्योंकि हमारे देश में कानून है, ये इस तरीके का प्रावधान है कि बिना विधायक बने भी आप मुख्यमंत्री या मंत्री बन सकते हैं छह महीने के लिए, छह महीने के अंदर अंदर सदस्यता लेनी पड़ेगी। अब उसके लिए क्या कराया जाएगा, उसमें यह कानून भूमिका निभाएगी। जनप्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन ये रोल प्ले करेगा। कैसे? सबसे पहले पश्चिम बंगाल की जो पार्टी है ममता बनर्जी, उनका कोई भी एक कैंडिडेट, कोई भी एक सदस्य जो जीता हुआ है, विजयी है, ठीक है, इसको क्या कहेंगे कि बेटा सेक्रीफाइस का टाइम आ गया है, है ना, गुरु दक्षिणा देने का समय आ गया है, यही समय है जब तुम्हें अपना बलिदान देना पड़ेगा। कोई भी बड़ा काम बलिदान मांगता है, तो तुम इस सीट से विजयी हुए और बहुत भारी मतों से विजयी हुए हो, इसका मतलब यहां पर पार्टी की पकड़ मजबूत है, तो इसका मतलब बलिदान तुम्हें ही देना पड़ेगा, बलि का बकरा तुम्हें ही बने, बनना पड़ेगा। तो वो उस विजयी सदस्य से कहेंगे कि भैया सीट खाली करो, सीट खाली करो। खाली कैसे? वो प्यार से इस्तीफा दे देगा, कहेगा कि ठीक है भैया हमने दे दिया रेजिग्नेशन, रिजाइन दे दिया, अब हम नहीं हैं, अब सीट खाली हो गई। तो जनप्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन, नाइनटीन फिफ्टी वन क्या कहता है कि छह महीने से ज्यादा सीट खाली नहीं होगी, सिक्स मंथ से ज्यादा नहीं रहेगी, बाई इलेक्शन करवाने पड़ेंगे, उपचुनाव करवाना पड़ेगा। तो जैसे ही सीट खाली होगी यहां पर इलेक्शन हो जाएगा, यहां पर चुनाव हो जाएंगे, ठीक है। और उस चुनाव में ममता बनर्जी खड़ी हो जाएंगी, और क्योंकि उस सीट पर, उस जगह पर जो खाली की गई है वहां पर उनका पार्टी का बड़ा स्ट्रॉन्ग होल्ड था, मजबूत पकड़ थी, वो जीत जाएंगे, हंड्रेड परसेंट है, जीतेंगे जीतेंगे। और जैसे जीत जाएंगी तो मुख्यमंत्री कंटिन्यू हो जाएंगी, ठीक है, अपने विधानसभा की मेंबर बन गई, मुख्यमंत्री कंटिन्यू। और लॉकडाउन वॉकडाउन कोई फर्क पड़ता नहीं है भारत के अंदर, ठीक है, वो सब मामला अलग है। जब राजनीति आती है तब बाकी सारे कानून जो महामारी एक्ट हैं, एनडीएम एक्ट, हाँ भाड़ में जाए, इस तरीके का प्रावधान है। अभी भी देखा होगा ना अपने भारत में ऐसे ही सिचुएशन हुई कि भाई पूरी दुनिया लॉकडाउन में है, घरों के अंदर है, कानूनों का पालन कर रही है, हमारी government, state government, central government सब मिलकर के सबको बोल रही है कि कोरोना है, घर में रहो, सोशल डिस्टेंसिंग का फॉलो करो, बाहर मत निकलो। किसी को फोन मिलाते हैं तो फोन मिलाने से पहले तीस सेकंड तक वही आवाज बोलती है, कोरोना का इलाज करना है तो फलाना फलाना चीज करे। भाई इंसान मर रहा हो फोन करेगा, लेकिन तीस सेकंड तक पहले ये ट्यून, ट्यून जरूर सुनाई देगी, तभी फोन मिलेगा सामने वाले बंदे का, वैसे नहीं। यानी कि इतनी ज्यादा अवेयरनेस की प्रो वो कर रखा। लेकिन इलेक्शन हो गए विधानसभा के कई सारे स्टेट्स में। अब जब इलेक्शन हुए तो क्या हुआ, सब भूल गए कि कोरोना है कि नहीं है। इलेक्शन के टाइम सारी पॉलिटिकल पार्टी को कोई फर्क नहीं, फिर रैलियां कर रहे हैं बड़ी बड़ी, भर भर के लोग, सब एक दूसरे से चिपटे हुए हैं, कोई मास्क नहीं पहना हुआ, किसी ने मास्क पहना भी है तो कोई नहीं इधर लटकाया, किसी ने इधर लटकाया, और चिपक के खड़े एकदम, है ना, ऐसे चिपक के खड़े जैसे घनिष्ठ मित्रता हो, सगे संबंधी हो, प्यार मोहब्बत ऐसे हो जैसे दूरी नहीं हो सकते, फेविकोल का जोड़ लगाओ। कहां गया अभी कोरोना की गाइडलाइन, ठीक है, किधर गई? तो इलेक्शन हो जाते हैं भाई, भारत में इलेक्शंस की बात आती है तो कितनी भी खतरनाक सिचुएशन हो इलेक्शन करवा लिया जाएगा, इलेक्शन से वो रुकेंगे नहीं, ठीक है, ये चीज आपको ध्यान रखना है। तो ये सब है, तो ये सब देख लीजिएगा, ठीक है। अरे ये कौन कौन आ रहे हैं भाई हमारे यहां पर?
चलिए कोई बात नहीं, करो करो, मजे लो मजे लो, जिंदगी है, स्वतंत्रता का अधिकार है, करो एंजॉय तुम लोग भी। तो बेसिकली मैं ये बताना चाह रहा था, आपको समझाना चाह रहा था कि ये बाई इलेक्शन कब होगा, कितना समय पर होगा। उन्नीस सौ इक्यावन का अधिनियम ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। पश्चिम बंगाल में जैसे ही बाई इलेक्शन होंगे, उपचुनाव होंगे, आपके प्रीलिम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो गया, सवाल आ सकता है। दो हज़ार इक्कीस नहीं तो दो हज़ार बाईस आएगा ही आएगा, ये ध्यान रखना है। कोई भी ऑब्जेक्टिव टाइप का एग्जाम हो उसमें यहां से सवाल आएगा कि कौन से एक्ट में आपको ये प्रोविजन देखने को मिलता है, जनप्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन। चुनाव से जुड़े अनन्य या अन्य प्रावधान, दीवानी न्यायालयों को छोड़ करके एक्सेट्रा एक्सेट्रा, ठीक है। अब चुनाव कराने के जो विषय हैं उन विषयों को भी देख लीजिए भाई कि चुनाव करवाने में क्या क्या, कौन कौन से विषय हैं, कौन कौन सी चीजें आते हैं चुनाव से संबंधित। जो अन्य प्रावधानों की हम बात कर रहे थे ना कि क्या क्या प्रावधान होते हैं चुनाव से संबंधित, तो जैसे कि उम्मीदवार का नामांकन कैसे किया जाएगा, कौन करेगा, क्या प्रोसेस होगी, उनके एजेंट कौन होंगे, उम्मीदवार को कितने एजेंट लाने पड़ेंगे, इलेक्शन के टाइम वो कौन से एजेंट उसकी जगह पर भूमिका निभा सकते हैं, सामान्य प्रक्रिया क्या होगी चुनाव की, है ना, कितने चरणों में होंगे, कि कैसे होंगे, एक ही बार में होंगे, है ना, किस तरीके से चीजें होंगी, इवन उसके बाद मतगण, मतदान कैसे होगा, वोटिंग कैसे होगी, किस दिन होगी, क्या प्रक्रिया निर्धारित होगी, वोटिंग के बाद मतगणना कैसे होगी, ठीक, ये सारे अनेक स्थानों पर चुनाव, यानी कि एक ही बार में खूब सारे स्थानों पर चुनाव होगा तो कैसे होगा, ठीक, चुनाव परिणामों का प्रकाशन और मनोनयन, नामांकन ये कैसे होगा, ये सारे के सारे प्रावधान जनप्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन में। इन सभी चीजों को तो हम समझ ही चुके, पिछला ही चैप्टर निर्वाचन वाला, उसमें के ऊपर दोबारा से जाने की जरूरत है नहीं, तो इसको यहां से ही देख लेते हैं, बस बेसिक जान लेते हैं कि कहां से है ये, ठीक है। अब कुछ और भी चीजें हैं, कानूनी प्रावधान है जो इसमें दिए गए हैं, तो जो चुनाव के दौरान विवाद होते हैं उसको लेकर के, कि उच्च न्यायालय में चुनाव संबंधी याचिका का प्रस्तुतिकरण, अगर आप लोकसभा का इलेक्शन लड़ते हैं, अगर आप विधानसभा का इलेक्शन लड़ते हैं, ठीक है, तो इनसे संबंधित कोई भी विवाद होगा तो उच्च न्यायालय में ही जाएगा, ठीक है, हाई कोर्ट में ही जाएगा। उस चुनाव याचिका को आप हाई कोर्ट में लेकर के जाओगे उसी राज्य की, अगर आप एमपी और एमएलए के इलेक्शन से संबंधित कोई डिस्प्यूट है। अगर आप राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति के हैं, जैसे मान लेते हैं राष्ट्रपति का है, राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति, तो इनसे संबंधित कोई चुनावी याचिका है तो वो सुप्रीम कोर्ट में जाएगी, ठीक, डायरेक्ट जाएगी सुप्रीम कोर्ट में। एक्सक्लूसिव ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन, अनन्य मूल अधिकार उसका है। लेकिन जो लोकसभा और विधानसभा यानी कि एमपी और एमएलए, इनसे संबंधित जो याचिकाएं जाएंगी पहले हाई कोर्ट में जाएंगी, हाई कोर्ट की ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन है, लेकिन ऐसा नहीं है कि सुप्रीम कोर्ट में नहीं जा सकती, हाई कोर्ट के बाद अपील के माध्यम से सुप्रीम कोर्ट में भी जा सकती है। ये सारे प्रावधान कहां हैं? चुनाव याचिका का मुकदमा और ये सारी की सारी चीजें एक मिनट रुकना। ठीक, चुनाव याचिका का मुकदमा, ये सारी चीजें देखना है। चुनाव याचिकाओं को वापस लेना, ये सारी चीजें आपको इसी में ही देखने को मिलती हैं। सर्वोच्च न्यायालय में अपील कैसे होगी, क्या होगी, ठीक है, लागत के लिए एक्सेट्रा एक्सेट्रा, ये सारी की सारी चीजें आपको इसी एक्ट में यहां पर देखने को मिल जाती हैं। क्लियर। अब एक और एक्ट है चुनाव से संबंधित जो इंपॉर्टेंट है, जिसको हम परिसीमन अधिनियम बोलते हैं। ठीक है, क्या बोलते हैं? परिसीमन अधिनियम, डीलिमिटेशन कमीशन। अब यहां पर डीलिमिटेशन कमीशन 2002 दिया गया है, 2002 दिया गया है। ठीक, अब 2002 देने का कारण क्या है ये समझिए, एक मिनट दीजिए। चल, अरे आप लाइक शेयर क्यों नहीं करते? लाइक शेयर करते चले जाया करो, टेंशन क्यों लेते हो? लाइक शेयर करते हुए चले जाया करो, ठीक है। बोल दो कि ललित सर के ऑफिशियल मैसेज पर्सनल नंबर पर भेज देता हूँ मैं मैसेज, सर ने वहां से रिप्लाई किया था, बोल मैंने किया था रिप्लाई मेरे नंबर से पहले किया था। चलिए आगे चलते हैं। परिसीमन अधिनियम, अभी आपने ये चीजें तो देख ली, लेकिन क्या आपको पता है कि भारत में जब इलेक्शन होता है तो इलेक्शन के टाइम निर्वाचन क्षेत्र निर्धारित किए जाते हैं। ठीक है, उन निर्वाचन क्षेत्रों का निर्धारण कैसे होगा, कौन करेगा, कौन करेगा इसके बारे में तो देख लिया, डिलिमिटेशन कमीशन परिसीमन आयोग करेगा, लेकिन कैसे करेगा, उसका बेस क्या रहेगा, ठीक, और वो उसके आदेश निर्देश किस तरीके से क्रियान्वित किए जाएंगे, माने जाएंगे, पावर क्या रहेगी परिसीमन आयोग की, डिलिमिटेशन कमीशन की, इन सब चीजों के ऊपर यहां पर आपको देखना होगा। ठीक है, तो परिसीमन आयोग इसमें भूमिका निभाता है। इसमें क्या है कि भारत के संविधान के अनुच्छेद 82 तथा 170 प्रत्येक राज्य को क्षेत्रीय निर्वाचन क्षेत्रों यानी कि संसदीय निर्वाचन क्षेत्र और विधानसभा क्षेत्र में बंटवारे तथा पुनर्स्थापन का प्रावधान करते हैं, और इसका आधार जनगणना 2001 है। इसको समझिए, दो तरीके के इलेक्शन होते हैं भारत के अंदर। एक हम बोलते हैं जिसको हम संसदीय लोक चुनाव, है ना, लोकसभा के चुनाव हम बोलते हैं, ठीक है। दूसरे जो चुनाव हैं उनको हम बोलते हैं विधानसभा के चुनाव। विधानसभा के इलेक्शन राज्यों के अंदर होते हैं। अब एक ही राज्य है, मान लेते हैं कि ये एक राज्य है, ठीक है, इसी राज्य में लोकसभा और विधानसभा दोनों के इलेक्शन होने हैं, तो लोकसभा की सीटें निर्धारित हैं, ठीक है। आरपीए एक्ट ने लोकसभा की सीटें निर्धारित कर दी कि फलाना, फॉर एग्जांपल इसको हम ले लेते हैं कि हरियाणा राज्य है, ठीक है, हम यहां ले लेते हैं हरियाणा है, एक एग्जाम्पल के तौर पर ले लेते हैं, हाइपोथेटिकल सिचुएशन में ले लेते हैं। अब इस हरियाणा में लोकसभा और विधानसभा के इलेक्शन है, तो इलेक्शन होंगे तो सीटें निर्धारित हैं। मान लेते हैं कि लोकसभा के लिए सात सीट निर्धारित हैं, विधानसभा के लिए मान लेते हैं कि अस्सी सीटें निर्धारित हैं। एक मोटे मोटे एग्जाम्पल के तौर पर ले लेते हैं, ठीक, कि लोकसभा के लिए आठ सीटें, विधानसभा के लिए अस्सी सीटें। एक फॉर एग्जांपल हाइपोथेटिकल सिचुएशन देख लेते हैं, एग्जैक्ट डाटा क्या है वो आप देख लेना। तो इनका निर्वाचन क्षेत्रों में बांटा जाएगा, इनको डिवाइड किया जाएगा कि भैया ये आठ सीट कैसे डिवाइड करें, किस तरीके से विभाजित करें कि सब लोगों को इक्वल रिप्रेजेंटेशन मिले। तो पूरे हरियाणा को आठ लोकसभा क्षेत्रों में बांट दिया जाएगा, ठीक है, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, इक्वल इक्वल। और इसको बेस बनाएगा क्या? जनसंख्या। इसका आधार क्या होगी? जनसंख्या होगा। जनसंख्या कि हर निर्वाचन क्षेत्र में बराबर जनसंख्या है लोकसभा के लिए। ऐसा ना हो जाए कि एक निर्वाचन क्षेत्र में तो दस लाख जनसंख्या। इसका निर्धारण करते समय यह ध्यान दिया जाता है कि पॉपुलेशन इक्वल हो, बराबर बराबर आ जाए सभी से, तो ताकि हर सीट का रिप्रेजेंटेशन बराबर। ठीक हो गया होगा, है ना। थोड़ा सा पोज दे रहे थे आपको, मॉडलिंग वाले पोज दे करके ट्राई कर रहे थे कि वैसे तो शौक पूरा होता नहीं, आपको ही देख करके देख लेते हैं अटक, लेकिन अटका हुआ तो बहुत भयंकर देखता हूं भाई, मैं खुद ही देख करके डर जाता हूं ये कौन आ गया। <laughs> ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, टेक्निकल प्रॉब्लम्स होती है, छोटी छोटी तकनीकी समस्याएं आती जाती हैं, चिल रहा करो, थोड़ी देर के लिए आई गई, कोई नहीं। अब देख लेते हैं ये कि क्या हुआ। आ, जब हम जनसंख्या की और इसकी हम बात करते हैं ना, अरे हमारी वो है टीम के लोग, उनको इतनी बार मैंने मना किया है कि जब मैं क्लास ले रहा हूं तो भाई तुम्हारा काम हो जाए, तुम चुपचाप निकल जाओ, है ना, इंटरनेट बंद मत करो, या इंटरनेट बंद करके ऑन मत करो, है ना, या जो मेरा इन्वर्टर है उसको बंद मत करो, क्योंकि जैसे छेड़ते हो यहां पर क्लास अटक जाती है, वीडियो रुक जाता है। और मैं उनको इतने बार समझा समझा करके तंग हो गया हूं कि भाई मत करो, चिल्लाना पड़ता है, फिर उनको सुनते भी नहीं है। अब उनको आप लोगों तक आवाज आ गई, उसके लिए माफी चाहूंगा, मेरे को नहीं पता था कि आप <laughs> आवाज भी आ रही है। तो वो समझते नहीं है, बार बार क्लास अटक जाती है। यार मैं फ्लो में हूं, रिदम में हूं, मैं पढ़ा रहा हूं, मैं समझा रहा हूं, और पता चला मेरा वीडियो अटक गया, क्लास ही रुक गई। भाई दिमाग ऐसे घूमता है कि यार फिर से शुरू करो, एक दो बार हो तो ठीक, बार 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 बार। और इनको इतनी बार समझा लिया, इतनी बार समझाने के बाद भी भाई साहब मतलब हद दर्जे के वो हैं, क्या ही बोले। चलिए अगली बार से ये इनको समझना पड़ेगा, इनको जानना पड़ेगा कि भाई समझ जाओ, नहीं तो ये मेरी तो पूरी वाट लगा करके रख देंगे पूरी क्लास का। चलो कोई बात नहीं, इसको छोड़ो। डांट जरूरी है, ठीक है, कई बार डांट से ही काम होता है, हर चीज प्यार मोहब्बत से नहीं होती। अगर डांट नहीं लगेगी तो चीजें सुधरेंगी नहीं, है ना। जैसे मम्मी पापा अगर आपको डांटेंगे नहीं बिगड़ जाओगे, तो कई बार स्ट्रिक्टली डांटते पीटते भी हैं। टीचर आपको स्ट्रिक्टली डांटते हैं, है ना। हम यहां पर आए तो डांट खा खा करके आए हैं, तो बाकी सबको भी कई बार जो हमारे खुद के लोग हैं तो उनको डांटना पड़ता है, और कई बार बहुत स्ट्रिक्टली डांटना पड़ता है कि काम ढंग से करो, अगर नहीं तो फिर वो सुधरते नहीं है ना। तो सुधारने के लिए जरूरी है डांट, दवाई की तरह, तो दवाई काम करेगी आगे। चलिए आगे चलते हैं। हम यहां पर लोकसभा और विधानसभा की बात कर रहे थे, ठीक है, लोकसभा और विधानसभा के लिए। तो इसको चीज को समझिए कि लोकसभा की सीटें मान लेते हैं कि आठ सीटें हैं, तो आठ क्षेत्रों में पूरे हरियाणा को बांट दिया जाएगा और उसमें यह निर्धारित किया जाएगा कि हर सीट के लिए बराबर जनसंख्या हो, इक्वल जनसंख्या हो। और लोकसभा की निर्वाचन क्षेत्र क्योंकि बड़ा होता है, है ना, सीट कम है तो निर्वाचक क्षेत्र बड़ा हो जाएगा, लेकिन विधानसभा में तो ज्यादा सीटें हैं ना भाई। अपने राज्य की विधानसभा का चुनाव है, मान लेते हैं अस्सी है, तो पूरे हरियाणा को अस्सी छोटे छोटे टुकड़ों में बांटेंगे, ऐसे ऐसे छोटे छोटे अस्सी, ये इस तरीके से सीटें बांट दी जाएंगी। ये अस्सी अस्सी सीटों में इनको इधर रख लिया जाएगा, ठीक है, इस तरीके से। और यहां पर भी पॉपुलेशन ही रोल प्ले करती है, ठीक है, जनसंख्या जो है वही यहां पर भूमिका निभाती है। और जनसंख्या की जब हम बात करते हैं तो यहां पर भी हर सीट को इस तरीके से निर्धारित किया जाता है कि इक्वल इक्वल चली जाए, बराबर बराबर चली जाए। और ये कौन करता है? ये डीलिमिटेशन कमीशन करता है, परिसीमन आयोग करता है, ठीक है। परिसीमन अधिनियम 2002, इसके माध्यम से उस जनसंख्या का निर्धारण वो हुआ है। सीटों की संख्या का नहीं, ध्यान रखिएगा, सीटों की संख्या का नहीं, निर्वाचन क्षेत्रों की सीमाओं का, कि एक निर्वाचन क्षेत्र की सीमा कितनी होगी, कि यह निर्वाचन क्षेत्र इतना होना चाहिए या इसको हम बदल करके इतना कर दे एक निर्वाचन क्षेत्र को, ताकि इक्वल रिप्रेजेंटेशन मिल जाए। सीमाओं का निर्धारण करना, यह सारा का सारा काम 2001 की जनगणना के आधार पर परिसीमन आयोग वो करता है। 2002 में अंतिम परिसीमन आयोग अधिनियम जो है वो बनाया गया था। ऐसे प्राधिकार द्वारा जैसा कि संसद कानून द्वारा निर्धारित करें। साथ ही भारत के संविधान के अनुच्छेद 330 तथा 332 लोकसभा तथा राज्यों की विधानसभाओं में अनुसूचित जातियों एवं जनजातियों के लिए आरक्षित सीटों की संख्या का पुनर्निर्धारण का प्रावधान जनगणना 2001 के आधार पर करते हैं। बेसिकली यानी कि जो सीटों का निर्धारण है, इस चीज को समझिएगा, ये थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है, इस कॉम्प्लेक्स चीज को समझने की जरूरत है, ठीक है। कॉम्प्लेक्स चीज है, इसको समझिए कि क्या होता है कि भारत में रिजर्वेशन है लोकसभा और विधानसभाओं में, किन के लिए? शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब के लिए, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति को, उनको प्रतिनिधित्व देने के लिए सोशल जस्टिस के तहत इक्वल रिप्रेजेंटेशन देने के लिए सीटों का रिजर्वेशन किया जाता है। अब कौन सी सीट अनुसूचित जाति के लिए रिजर्व रहेगी, इसका निर्धारण कौन करेगा? संविधान ने सीट तो बता दी कि भैया सीट रिजर्व है, लेकिन यह कौन निर्धारित करेगा कि जैसे अभी एग्जांपल के तौर पर बताया ना कि मान लेते हैं ये एक राज्य है, इसमें ये सीटें हैं, ठीक है। फॉर एग्जांपल मान लेते हैं कि इतनी सीटें हैं, 1 2 3 4 5 6 7 8, 8 सीटें हैं। अब इन 8 सीटों में से अनुसूचित जाति के लिए कौन सी सीट होगी, इसका डिसीजन संविधान नहीं करता है, इसका डिसीजन, इसका निर्णय डिलिमिटेशन कमीशन करेगा, अनु परिसीमन आयोग जो है वो करेगा। वो बताएगा कि भैया 7 नंबर की सीट है, ये शेड्यूल कास्ट के लिए रिजर्व है, ये आरक्षित है, ठीक है। इसका मतलब इस सीट पर केवल और केवल अनुसूचित जाति के उम्मीदवार ही खड़े हो सकते हैं और वही जीतेंगे, कोई और अन्य उम्मीदवार नहीं आएगा। बाकी जगहों पर कौन सी सामान्य सीट रहेगी इसका निर्धारण भी वो करते हैं, ठीक है। कोई राज्य है जहां पर अनुसूचित जनजाति है ही नहीं, ठीक है, तो वहां पर आप देखोगे अनुसूचित जनजाति के लिए सीट नहीं मिलेगी, केवल अनुसूचित जातियों के लिए मिलेगी। जैसे कि हरियाणा आपको देखने को मिलता है। कुछ राज्य ऐसे मिलेंगे जहां पर अनुसूचित जातियां और बाकी है ही नहीं, अनुसूचित जनजातियां ही हैं खूब सारी, अरुणाचल प्रदेश जैसे, तो वहां पर अनुसूचित जनजातियों के लिए ज्यादा सीटें रिजर्व रहेंगी। ठीक है, ये डिसीजन जो काम करता है, ये फाइनल डिसीजन सीटों को रिजर्व करने का कि कौन सी सीट होगी आरक्षित सीट, ये डीलिमिटेशन कमीशन करता है, परिसीमन आयोग ये करता है। और इसके लिए जनसंख्या का आधार कौन सा बनाता है, जनसंख्या का बेस कौन सा बनाया जाता है, तो 2001, ध्यान रखिए 2001 की जो जनगणना हुई थी ना हमारे देश में, ये 2001 की जनगणना हुई थी। इस 2001 की जनगणना के आधार पर यहां पर भारत में यह काम किया जाता है। ठीक है, और इस जनगणना के आधार पर डीलिमिटेशन कमीशन, परिसीमन आयोग सीटों का निर्धारण करता है। ठीक है, कौन सी आरक्षित रहेगी, कौन सी अनारक्षित रहेगी, ये काम यहां पर होता है। एक ये देख लिया आपने। अब ये तो आपने देखा कि कौन सी सीट रिजर्व रहेगी या सीटों का सीमांकन कैसे रहेगा, है ना, कितने बड़े क्षेत्र में एक सीट रहेगी, ये देख लिया। लेकिन टोटल नंबर ऑफ सीट जो है, टोटल नंबर ऑफ सीट वर्तमान में संसदीय और विधानसभाई क्षेत्रों का सीमांकन 1971 की जनगणना पर आधारित है। इसको समझिए, ठीक, इसको समझते हैं। क्या हुआ कि भारत में total number of seat, total number मतलब कि एक राज्य में विधानसभा की कितनी सीटें होंगी और संसद की कितनी होंगी। फॉर एग्जांपल मान लेते हैं कि हम यूपी की सीट ले लेते हैं कि भैया इसमें 80 है लोकसभा की सीट, ठीक है, लोकसभा की 80 सीटें निर्धारित हैं। जनसंख्या हमारा आधार होती है सीटों के निर्धारण के लिए। तो 1971, नाइनटीन सेवेंटीज का दशक था ना, इंडिया उसमें बड़ा परेशान था, पॉपुलेशन बढ़ती जा रही थी, जनसंख्या बढ़ती चली जा रही थी, बहुत तेज गति से जनसंख्या बढ़ी, संसाधन कम थे, संसाधनों पर दबाव ज्यादा हो रहा था, लेकिन पॉपुलेशन दिन दुगनी रात चौगुनी, 20-20 30-30 साल में डबल हो जा रही है, इतनी तेज गति से पॉपुलेशन वहां पर बढ़ाई। पुरानी फिल्में देखना आप, सांड की आंख टाइप की फिल्म, या जिसमें आपको वहां की कुछ चीजें मिलेंगी, या आप इंदू सरकार एक मूवी है वो देख सकते हैं, या एक और मूवी है शायद शुक्राणु नाम से, वो देख सकते हैं, है ना, दिव्येंदु शर्मा है शायद कौन, उनके नाम उनकी है। तो वो देखोगे तो उसमें आपको इन चीजों के बारे में थोड़ा नॉलेज मिलेगा, पता चलेगा कि कैसे पॉपुलेशन इंक्रीज होती थी, ग्रो हो जाती थी, परिवार में टीम की टीम पैदा होती थी पूरी की पूरी। तो उस समय हम कोशिश कर रहे थे, कंट्रोल कर रहे थे कि पॉपुलेशन को कम किया जाए। हमारी गवर्नमेंट की सबसे मेन जो वो था वो यही था कि इस बढ़ती हुई जनसंख्या को रोके। तो फैमिली प्लानिंग की हमने कई सारी पॉलिसीज चलाई, जनसंख्या कंट्रोल, पॉपुलेशन कंट्रोल को, जनसंख्या नियंत्रण के लिए हमने कई सारी प्लानिंग स्टार्ट की। अब जनसंख्या नियंत्रण की प्लानिंग हमने स्टार्ट की, तो पूरे भारत के सारे स्टेट उस चीज को लिए रेडी थे कि ठीक है भाई हम पॉपुलेशन कंट्रोल कर लेंगे। स्टेट लिस्ट में आता था सब्जेक्ट, तो स्टेट से आग्रह किया गया, उनको आदेश दिया गया, तो सबने कहा कि ठीक है भाई हम जनसंख्या का कंट्रोल कर लेंगे, ठीक। लेकिन अगर जनसंख्या का कंट्रोल कर रहे हैं तो साउथ के स्टेट जो थे, दक्षिण भारत के स्टेट्स थे, वो थोड़ा सा भड़क गए इनके ऊपर, सेंट्रल गवर्नमेंट के। बोले कि भाई हम तो पॉपुलेशन कम कर लेंगे, लेकिन क्या होगा अगर हमने पॉपुलेशन कंट्रोल कर लिया और तुम्हारे जो उत्तर भारत के राज्य, खास करके उत्तर प्रदेश और बिहार, जहां पर सबसे ज्यादा पॉपुलेशन बढ़ रही है, उन्होंने कंट्रोल नहीं की, तब क्या होगा? तब तो हमारा नुकसान हो जाएगा। क्यों नुकसान कैसे हो जाएगा? नुकसान ऐसे हो जाएगा कि भारत में यह प्रावधान था कि सीटों का निर्धारण जनसंख्या के आधार पर होगा, ठीक है, जनगणना के आधार पर होगा। हर दस साल में जो जनगणना होगी उसके बाद डिलिमिटेशन कमीशन बनाया जाएगा, फिर सीट निर्धारित कर दी जाएगी कि किस राज्य में कितनी सीट है। तो दक्षिण के राज्यों ने कहा कि भाई हम तो अपनी जनसंख्या कम कर लेंगे, लेकिन दस बीस साल के बाद पता चले हमारी जनसंख्या कम है और उत्तर भारत की जनसंख्या डबल हो गई, और ऐसे में डिलिमिटेशन कमीशन तो बनाना ही है, प्रावधान है, हर जनगणना के बाद करोगे। और उसने सीटें निर्धारित करने के लिए जनसंख्या का आधार बनाया, तो दक्षिण भारत की सीटें तो कम रह जाएंगी और उत्तर भारत की सीटें दस गुना बढ़ जाएंगी, डबल हो जाएंगी। और जब भी इलेक्शन होगा, चुनाव होगा, तो वो पार्टी जिसका होल्ड उत्तर भारत में ज्यादा होगा, नॉर्थ इंडिया में ज्यादा होगा, वो जीत जाएगी। दक्षिण भारतीय वाले जाएं बाहर में, उनको लगेगा हमसे कोई पूछेगा भी नहीं, तो केवल हिंदी बेल्ट वाले लोग वही सरकार बनाएंगे, वहीं पर विकास होगा, डेवलपमेंट होगा, बाकी देश का क्या? जायज समस्या थी, जायज सवाल था, बिल्कुल सही चीज उन्होंने बोली। तो इसका हल निकाला गया, इसका तोड़ निकाला गया, इसका सॉल्यूशन निकाला गया। इसका सॉल्यूशन ये निकाला गया कि डिलिमिटेशन कमीशन जो 1972 का बनाया गया, 1972 में बना, अभी तक चार बार बना है, बावन, बासठ, बहत्तर और 2002, ठीक है, चार बार परिसीमन आयोग बना है, उन्नीस सौ बावन, बासठ, उन्नीस सौ बहत्तर और 2002। ये चार बार डिलिमिटेशन कमीशन भारत में बनाया गया है, परिसीमन आयोग बनाया गया। तो उसमें यह प्रावधान कर दिया गया कि 1971 की जो जनगणना है, 1971, 1971 की जो जनगणना है, इस समय हम सीटों का डिसीजन कर देते हैं कि किस राज्य में कितनी सीट होंगी। Number of seat, total number of seat, Lok Sabha के लिए कितनी, विधानसभा के लिए कितनी, राज्यसभा के लिए कितनी, ये सीटें हम फिक्स कर दे रहे हैं। और ये सीटों का जो निर्धारण है, सीट जो हमने फिक्स की है, इन्हीं के आधार पर हम आगे तक कंटिन्यू करेंगे। बाद में इसकी लिमिट बढ़ाते बढ़ाते 2026 कर दी गई है, ध्यान रखिए 2026 है वर्तमान में करंट लिमिट। इसका मतलब यह है कि 2026 तक भारत में लोकसभा की, विधानसभा की और राज्यसभा की सीटें, उन सीटों में अलग अलग राज्यों का प्रतिनिधित्व कि किस राज्य से कितनी सीटें होंगी वो चेंज नहीं होने वाली, वो फिक्स है। हाँ, 2026 के बाद चेंज किया जा सकता है। तो ये प्लानिंग इसलिए की गई, लॉन्ग टर्म की इसलिए दी गई ताकि सभी स्टेट्स जो है अपनी पॉपुलेशन को कंट्रोल में करें, देश का विकास में योगदान दे और उस देश में विका, देश के विकास में योगदान देने के बदले उनका नुकसान ना हो, उनको नेगेटिव इंपैक्ट ना झेलना पड़े, खास करके पॉलिटिकल स्ट्रक्चर के मामले में, राजनीति के मामले में उसको उनको झेलना ना पड़े। ठीक है, ये चीज है, ये चीज हो गई भाई यहां पर, ये देख लो। तो सारे साउथ के राज्य मान गए, खुश हो गए कि ठीक है चलो यार ये डिसीजन ठीक है, हम करते हैं, कर लेते हैं। तो हमारे देश में आज भी जो सीटों का निर्धारण है कि कुल सीटें किस राज्य की लोकसभा में कितनी होंगी, राज्यसभा में कितनी होंगी, विधानसभा की सीटें कितनी होंगी, उनका निर्धारण, उन टोटल नंबर, उन कुल संख्या का निर्धारण 1971 की जनसंख्या के आधार पर होता है। ध्यान रखिए, कुल संख्या, कुल संख्या, इस कुल संख्या के लिए 1971 की जनगणना, ठीक है, जनगणना ये आधार है, इसके आधार पर सीटें हैं। और अभी गवर्नमेंट बोलती है ना बार बार, आवाज भी उठाया जाता है खास करके उत्तर भारत में कि भाई सीटों का निर्धारण 1971 की जनगणना के आधार पर क्यों, वो तो बहुत पुरानी होगी, आज की जनसंख्या के आधार पर करो। अभी जनसंख्या बढ़ गई है, 1971 से डबल हो गई है, डबल कर लिया हमने, हमने इतना तेज गति से, इतने शरारती है ना, थोड़ा सा मनोरंजन के साधन अभी थोड़े से ज्यादा आ गए हैं आप लोगों के पास, मोबाइल इंटरनेट थोड़ा देख लिया। पहले मनोरंजन के साधन इतने होते नहीं थे, जनगणना ही, जनसंख्या ही बढ़ती थी मनोरंजन के नाम पर, ठीक है, इस तरीके की चीजें बहुत होती थी। डबल कर ली हमने जनसंख्या, अब <laughs> जनसंख्या बढ़ गई तो अब डिमांड उठने लगी कि भैया वर्तमान की जनसंख्या के आधार पर सीटों का निर्धारण करो, पुराना समय गया, छोड़ो कल की बातें, कल की बात पुरानी, नया दौर है, नई सीटें बनाओ। अब ये मामला चल रहा है। अब यहां पर एक बार फिर से साउथ के स्टेट मोर्चा लेकर के आ गए हैं और बिल्कुल सही लेकर के आ गए। साउथ के स्टेट अपना दलील देते हैं, अपनी दलील देते हुए बोलते हैं कि भाई यार ये क्या बात हुई, हमने तो देश के विकास में योगदान दिया, हमें कहा गया कि जनसंख्या कम करो, हमने कम कर ली, हमने बढ़ने नहीं दी ज्यादा, हमारे यहां पर बढ़ी भी तो बहुत कम बढ़ी, ठीक है, तो देश के सच्चे हितैषी, हित के लिए काम करने वाले तो दक्षिण के राज्य हो गए, ये उत्तर भारत का क्या? और उत्तर भारत में भी खास करके हरियाणा, पंजाब, सॉरी उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड और मध्य प्रदेश, इनका क्या, इसमें भी खास करके उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, भाई जनसंख्या डबल कर दी, रुके ही नहीं। मतलब देश हित का कोई मतलब ही नहीं है कि देश के ना अपना इंटरेस्ट ठीक है, हमारी टीम बननी चाहिए। सात सात आठ आठ दस दस बच्चे एक पूरी टीम लेकर के चलते हैं, खानदान चलते खानदान। अगर आप कभी उत्तर प्रदेश, राजस्थान, बिहार या पंजाब से आप देखे हो तो आप देखना गांवों में बातचीत होती है, ये हमारे खानदान, पूरा का पूरा गांव एक खानदान का है ना, एक ही परिवार, उसके पंद्रह बीस लड़के हो गए, पंद्रह बीस बच्चे हो गए, सब अलग अलग होकर के पंद्रह बीस परिवार बसा लिए, और उन पंद्रह बीस परिवारों में भी दस दस पांच पांच बारह बारह बच्चे हो गए, है ना। फिर उन्होंने अपना पर एक पूरा का पूरा गांव एक ही खानदान का गांव, तो वो इस तरीके की चीजें हो जाती थी। इतना भयंकर किस्म से हम, क्योंकि तो वो उत्तर नॉर्थ इंडिया में एक दबदबा माना जाता, पावर, उनको लगता है कि जितनी ज्यादा संख्या उतनी ज्यादा पावर। और ये साबित हो जाता है जब हम पंचायत के इलेक्शन देखते हैं। पंचायत के इलेक्शन होते हैं ना गांव में, तो उत्तर भारत में अलग अलग क्षेत्रों में कोई सरपंच बोलता है, कोई प्रधान बोलता है प्रधानी के चुनाव, है ना, कोई मुखिया बोलता है मुखिया के चुनाव। अब उस चुनाव में जिसके पास ज्यादा संख्या वो जीतेगा, ठीक है, दबदबा उसका गांव में, तो संख्या में शक्ति है, तो <laughs> ये भी चीजें रही। और खास करके पैट्रियार्कल सोसाइटी, जो पितृसत्तात्मक समझ है, भारत की पितृसत्तात्मक सोच है, तो उत्तर भारत में वो सोच वो ज्यादा मजबूत है ना। महिलाओं को लेकर के पुरुषों की सोच थोड़ी वो है ना। दक्षिण भारत में फिर भी थोड़ा सा डेवलप्ड आपको देखने को मिलेगा, एजुकेशन का लेवल हाई है, लेकिन उत्तर भारत में अभी भी कठोर पितृसत्ता चलती है, पुरुषों का राज चलता है, एक तरफा डंडा लेकर के दबदबा चलता है, है ना। पुरुष परिवार का प्रमुख प्रमुख कौन, तो पुरुष, है ना। मुच्छों पर ताव दे करके धोती पहन करके बैठे रहेंगे, हुक्का हाथ में लेकर के, हरियाणा पंजाब राजस्थान में कहीं पर भी उत्तर प्रदेश में देखोगे तो। और महिला क्या कर रही है, है ना, वो बैठे चारपाई के ऊपर हुक्का लेकर के, और महिला क्या, उनकी ही पत्नी वो उनके साथ नीचे जमीन पर बैठी है, है ना, और जमीन पर बैठ करके घूंघट लंबा सा निकाल करके बैठी है, और पति आदेश दे रहा है, अरे चिलम भर दे, ए लुगाई, ए, इस तरीके से कुछ, अरे तने दिखे कोने, हुक्का ठंडा होगा, ए चिलम कौन भरेगा, जा चूल्हा में आग लेकर कोयला लगा के भर के लेकर, है ना। मतलब इस तरीके की चीजें आज भी हमारे इंडिया में, नॉर्थ इंडिया में खास करके ये चीजें देखने को मिलती हैं। तो पॉपुलेशन भी एक्सट्रीम लेवल पर चली, पुरुषों ने अपने अहम पर ले लिया कि हम तो मर्द हैं, मर्द मर्द, है ना, और हमारी मर्दानगी इसी में दिखेगी कि कितने बच्चे पैदा करें, हम कैसे बच्चे कम कर लें। तो बहुत सारे फैक्टर्स ऐसे रहे कि उत्तर भारत के अंदर पॉपुलेशन कंट्रोल में हुई नहीं, डबल हो गई, बढ़ती चली गई। एक उत्तर प्रदेश अकेला बहुत सारे यूरोप, पूरे यूरोप को संभाले इतनी जनसंख्या है, समझ रहे हैं। तो अब अगर सीटों का निर्धारण नए तरीके से, जो डिलिमिटेशन कमीशन की हम बात कर रहे हैं, जिसकी डिमांड हो रही है कि 2021 की जो जनगणना होगी जो अभी तो होगी नहीं, हो सकता है 2022 में हो जाए या 2023 में हो जाए, थोड़ा लेट हो गई, कोरोना के कारण लेट होगी। तो बोल रहे हैं कि उस जनगणना को आधार बनाओ और इसके बेस पर हम क्या करें, सीटों का पुनर्निर्धारण करें कि किस राज्य को कितनी सीटें मिलेंगी लोकसभा में। और भाई अगर ऐसा हुआ तो तबाही हो जाएगी। उत्तर प्रदेश जिसमें 80 लोकसभा की सीटें हैं वो सीधा सीधा 150 पार कर जाएगा, अकेला ही उत्तर प्रदेश, ठीक है, और बाकी साउथ के राज्यों की सीटें कम हो जाएंगी। तो केवल एक पार्टी जिसका उत्तर प्रदेश में होल्ड होगा वो पूरे भारत की राजनीति के ऊपर कंट्रोल कर लेगा, फिर बाकी राज्यों के ऊपर वो पार्टी ध्यान देगी? कतई ना दे, बिल्कुल ना दे, पूछेगी भी नहीं, उसमें इलेक्शन में जीते ना जीते कोई फर्क ही नहीं। तो क्या वो वास्तविक लोकतंत्र होगा, रियल डेमोक्रेसी होगी? क्या उसमें सभी पूरे इंडिया का पार्टिसिपेशन होगा? नहीं होगा। तो ये डिमांड कर रहे हैं, ये डिमांड हो रही है कि जो तो 26 का जो डेट हमने रखी ना 2026 तक, इस लिमिटेशन को 2050-51 तक बढ़ाया जाए और एक्सटेंड करो कि सीटों का निर्धारण जो था, टोटल नंबर ऑफ सीट जो है वो 1971 की जनगणना के आधार पर ही रहेगी। लेकिन मेरे को लगता है कि जिस तरीके का माहौल है, हो सकता है कि इसमें थोड़ा सा चेंज आ जाए। 2001 या 2011 की जनगणना को भी आधार बना करके सीटों की संख्या निर्धारित करने की कोशिश जारी है। हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, राजनीति है, इसके बारे में हम कुछ कयास लगा नहीं सकते हैं, है ना। लेकिन न्याय, जस्टिस जो है वो यही कहता है कि 1971 की सीटें हैं वो रह, रहनी चाहिए, उसी के आधार पर रहना चाहिए। पहले सभी राज्यों को इक्वल किया जाए, बराबर किया जाए, फिर सीटों का निर्धारण किया जाए, ये है। तो अब ये तो हो गया लोकसभा की सीटों के लिए हमने देख लिया। अब इसके बाद अगली चीज पर चलते हैं, उसको समझते हैं। अगली चीज क्या है भाई, 1971 के बाद जनगणना, जनसंख्या बढ़ने लगी। विभिन्न निर्वाचन क्षेत्रों में देश के विभिन्न भागों में असमान जनसंख्या वृद्धि के साथ साथ किसी एक ही राज्य में लोगों या मतदाताओं का एक स्थान से दूसरे स्थान की ओर सतत अप्रवास, विशेषकर गांवों से शहरों की ओर, का परिणाम यह हुआ कि एक ही राज्य में निर्वाचन क्षेत्रों के आकार में भारी अंतर हुआ। समझिए, टोटल नंबर ऑफ सीट तो कर दी, कुल सीटें, और उन कुल सीटों का निर्धारण के टाइम 1971 में वो सीटें यह भी निर्धारित कर दी कि एक सीट का क्षेत्र कितना होगा। मान लेते उत्तर प्रदेश की हम 80 सीटों की बात कर रहे हैं, तो मान लेते हैं कि उत्तर प्रदेश में 80 सीटें हैं, तो जनसंख्या के आधार पर इन्होंने बराबर बराबर उन 80 सीटों को बांट दिया। फॉर एग्जाम्पल ऐसा कर दिया कि हर एक एग्जाम्पल के तौर पर कि हर सीट पर 1 लाख, 1.5 लाख, 2 लाख लोग आ जाए। इतना है नहीं, वहां पर बहुत ज्यादा है, लाखों, 10 10 15 15 20 20 लाख तक जाती है। एक हाइपोथेटिकल सिचुएशन बताइए कि मान लेते हैं ऐसा किया कि सभी सीटों में बराबर जनसंख्या आ जाए, लेकिन भारत है भाई, भारत में एक जगह पर जो चीज जैसी है 10 साल के बाद वैसी ही रहे, कोई भरोसा नहीं है। क्योंकि 1971 के बाद से भारत में तेज गति से शहरीकरण हुआ, अर्बनाइजेशन हुआ, विकास हुआ, डेवलपमेंट हुआ शहरों का। तो लोग क्या करने लगे, गांवों से शहरों की तरफ पलायन करने लगे। गांवों से शहरों की तरफ पलायन करने लगे तो गांवों की जनसंख्या कम होने लगी, शहरों की जनसंख्या बढ़ने लगी।
है ना। वृद्धि दर, कुछ शहर कुछ क्षेत्र ऐसे थे जो बहुत समृद्ध थे, रोजगार के अवसर थे, फसल अच्छी होती थी, तो लोग वहां पर बसने लगे, तो बच्चे वहां पर खूब पैदा होने लगे। कुछ ऐसे क्षेत्र थे, कठिन क्षेत्र थे, रेगिस्तानी टाइप के, पानी कम था, खत्म होता चला गया, या पहाड़ी क्षेत्र थे, ऐसे पहाड़ी क्षेत्र जहां पर बर्फ भी पड़ती रहती थी, खेती नहीं हो ही नहीं पाती थी, है ना, भूस्खलन ही होता रहता था, बादल ही फटते रहते थे, तो लोग वो जगह छोड़ करके दूसरी जगह जाने लगे। तो हुआ ये कि कुछ क्षेत्र वहां पर जनसंख्या कम हो गई और कुछ क्षेत्रों में जनसंख्या बहुत ज्यादा बढ़ गई, जनसंख्या का विस्फोट हो गया। अब ऐसे में जो निर्वाचन क्षेत्र, जो निर्वाचन क्षेत्रों का सीमांकन किया गया था, ध्यान रखिए सीमांकन की बात कर रहे हैं, सीटों के साथ छेड़छाड़ नहीं, लेकिन जो सीट निर्धारित की गई थी कि भाई इस इतने क्षेत्र की को हम एक सीट कहेंगे, इसमें बदलाव करने की जरूरत महसूस हुई। जहां पर जनसंख्या बहुत ज्यादा थी वहां पर सीटें, मान लेते हैं कि ये क्षेत्र है, यहां से पलायन करके लोग इधर आ गए। फॉर एग्जाम्पल ये वाला क्षेत्र था, यहां पर बहुत ज्यादा जनसंख्या बढ़ गई, और ये वाला क्षेत्र था, यहां पर जनसंख्या कम हो गई। तो ऐसे में ये महसूस हुआ कि सीटों का कम से कम एक राज्य के अंदर सीट जितनी है, 80 सीटें हैं लोकसभा की, ठीक है, विधानसभा की जितनी सीटें ठीक है जितनी भी है, लेकिन कम से कम उनका बंटवारा तो इस तरीके से करो कि हर सीट के लिए बराबर जनसंख्या आए। ऐसा तो मत करो कि एक सीट के लिए तो 20 लाख वोटर वोट डाल रहे हैं और एक सीट के लिए केवल एक ही लाख वोटर डाल रहे हैं, तो ये तो गड़बड़ है। इक्वल करो। तो 2001 के अंदर, 2001 के अंदर दोबारा से निर्वाचन क्षेत्रों का सीमांकन दोबारा से किया गया, पुनर्सीमांकन। सीटों के साथ छेड़छाड़ नहीं, सीट वही है जो 1971 में थी, टोटल नंबर ऑफ सीट वही जो 1971 की जनगणना के आधार पर की गई थी, लेकिन उनकी सीमाएं बदल दी, है ना। जहां पर जनसंख्या ज्यादा हो गई थी तो इसको दो हिस्सों में बांट दिया, दो निर्वाचन कर दिए। जहां पर जनसंख्या कम हो गई तो उसको दूसरे निर्वाचन क्षेत्रों में मिला दिया, जैसे इन सबको मिलाकर के एक ही बना दिया गया कि लो भाई तुम एक ही सीट का आनंद लो, ठीक है। तो सीटों की सीमाओं में परिवर्तन का आधार 2001 का वर्ष है, सीटों की कुल संख्या का आधार वर्ष 1971 है। ये दो चीजें आपको दिमाग में बिठानी है, ये बहुत कंफ्यूजिंग सी चीज है जो सबको बहुत ज्यादा कंफ्यूज करती है, ठीक है। इस चीज में ध्यान में रखना, क्लियर। इस चीज को देखते हुए चलते हैं। चलिए, तो ये हो गया आपका, मान करके चल रहा हूं आपको समझ में आया होगा, थोड़ा डिटेल में चला गया, ज्यादा ही गहराई में नहीं जाता तो नहीं समझ में आता, प्रॉब्लम ये है, समझाना जरूरी है क्योंकि ये कॉम्प्लेक्स कॉन्सेप्ट है, थोड़ा डिटेल में समझाएंगे तो आपको चीजें क्लियर हो जाएंगी कि क्या है, ठीक है।
तो समझ में आया तो जरा जोश बताइए, हाउस द जोश, जोश कैसा है, हाउस द जोश कैसा है भाई, जोश हाई है कि नहीं है? हाई सर का आंसर आना चाहिए। तो एक नोट्स में बना लो। देखो नोट्स में क्या बनाएंगे इसका हम डिलिमिटेशन कमीशन में पहले लिखेंगे कि कुल, कुल सीटों का, सीटों की संख्या का आधार वर्ष, आधार वर्ष जो है वो है 1971, 1971 की जनगणना। दूसरा हम लिखेंगे कि सीटों की सीमाओं, सीमाओं या सीट की जगह आप यहां पर निर्वाचन क्षेत्र भी लिख सकते हैं, ठीक है, निर्वाचन क्षेत्र, निर्वाचन क्षेत्र, इन निर्वाचन क्षेत्र की सीमाओं के निर्धारण, सीमाओं के निर्धारण का आधार वर्ष कौन सा है? आधार वर्ष यह है 2001, 2001 की जन जनगणना, इसको समझना है, ठीक है, 2001 की जनगणना, ये आधार वर्ष आपको पता होना चाहिए। ये हो गया क्लियर। चलिए, और लाइक शेयर करते हुए आ जाइए, लाइक शेयर ठोकते हुए आ जाइए। चलिए आगे चलते हैं। इस प्रकार परिसीमन अधिनियम 2002 का अधिनियम एक सीमांकन आयोग के गठन के लिए किया गया। सेम समझिए, वही बताया ना, सीमांकन केवल सीमाओं का पुनर्निर्धारण के लिए किया, जिसका उद्देश्य 2001 की जनगणना के आधार पर सीमांकन को प्रभावी बनाए जाना था, जिससे कि ऊपर लिखित निर्वाचन क्षेत्रों के आकार में एक रूपता स्थापित की जा सके। वही जो मैंने आपको बताया कि असमान जनसंख्या हो गई थी ना, ज्यादा हो गई थी, उसमें दो क्षेत्रों में बांट दिया, जहां कम हो गई थी तो उसको दूसरे निर्वाचन क्षेत्रों में मिला करके बना दिया कि ठीक है ये तुम्हारी सीट, तो सीमाओं का निर्धारण दोबारा कर दिया गया, ये हुआ। अब इसके साथ साथ यह भी ध्यान रखना कि अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के लिए हमारे देश में जो सीटें निर्धारित हैं उन सीटों को निर्धारण भी 1971 की जनगणना ही है। प्रस्तावित सीमांकन आयोग 2001 की जनगणना के आधार पर अनुसूचित जातियों एवं जनजातियों के लिए आरक्षित सीटों की संख्या को पुनर्निर्धारित भी करेगा, लेकिन 1971 की जनगणना के आधार पर निर्धारित सीटों की कुल संख्या को बिना प्रभावित किए। इसका मतलब समझिए, इसका मतलब यह है कि 1971 के अंदर जितनी टोटल सीटें थी किसी राज्य की, सीटें तो उतनी ही रहेंगी लोकसभा में, उसकी विधानसभा में जितनी सीटें थी सीटें उतनी ही रहेंगी, उसमें कोई परिवर्तन नहीं होगा। लेकिन क्योंकि अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति इनके रिप्रेजेंटेशन को बढ़ाना है, इनको प्रतिनिधित्व देना है, तो इनकी सीटों की संख्या में बदलाव किया जा सकता है, इनकी सीटों को पुनर्निर्धारित किया जा सकता है, इनकी संख्या को पुनर्निर्धारित किया जा सकता है। मान लेते हैं कि 1971 में शेड्यूल कास्ट की एक राज्य में दो सीट थी, अब वर्तमान में आते आते उसकी जनसंख्या 2001 में डबल हो गई उसी राज्य में, ठीक है। और एक एग्जाम्पल के तौर पर समझ लेते हैं इसको, मैथ के गणित से समझ लीजिए। मान लीजिए हम यहां पर एक बार फिर से उसको लेते हैं, किसको, हम उत्तर प्रदेश को लेते हैं, ठीक है, यूपी को लेते हैं, एक एग्जाम्पल के तौर पर हाइपोथेटिकल सिचुएशन लेते हैं। मान लेते हैं कि 1971 में लोकसभा, हम यहां पर लोकसभा को आधार बनाते हैं, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल मान लेते हैं कि 1971 में उत्तर प्रदेश में लोकसभा के लिए 80 सीटें थी, ठीक है, कुल कुल सीट, और इसमें अनुसूचित जाति के लिए फॉर एग्जांपल मान लेते हैं, मेरे को एग्जैक्ट डाटा नहीं पता कि कितनी है, वो आप करेक्ट कर लेना, मैं एक हाइपोथेटिकल सिचुएशन देख ले बता देता हूं कि यहां पर मान लेते हैं कि total seat number of seat जो है यहां पर अनुसूचित जाति के लिए 10 है, ठीक है। अब हुआ क्या कि रिप्रेजेंटेशन इनका बढ़ाना था, सोशल जस्टिस का मामला था, ठीक है, और सोशल जस्टिस के मामले में अब सोशल जस्टिस के मामले में रिप्रेजेंटेशन देना था, तो क्या हुआ कि 2001 के अंदर जनगणना जनसंख्या बढ़ गई, तो यह प्रावधान कर दिया गया कि भाई सामाजिक न्याय के आधार पर इनकी सीटों की संख्या में बढ़ोतरी कर सकते हो या कमी कर सकते हो। अगर इनकी जनसंख्या बढ़ गई है तो सीट बढ़ा दो, जनसंख्या घट गई है तो सीट घटा दो, लेकिन टोटल नंबर सीट जो है ना ये 80 ही रहेगी, इसमें कमी नहीं रहेगी। ये हो सकती है अगर जनसंख्या बढ़ गई तो 11 कर दो भाई, अगर जनसंख्या घट गई तो 9 कर दो। इनकी सीटों में संख्या में परिवर्तन किया जा सकता है, लेकिन टोटल नंबर की सीट जो है वो चेंज नहीं होंगी, वो उतनी ही रहेंगी जितनी टोटल नंबर ऑफ सीट जो है होनी है। यह भी आपको ध्यान रखना है। आपको UPSC में या कोई भी एग्जाम की अगर आप तैयारी करते हैं तो उस एग्जाम की प्रिपरेशन में कंफ्यूजन में डाला जाएगा, यही डाला जाएगा, बार बार पूछा जाएगा कि लोकसभा की कुल सीटों का निर्धारण का आधार वर्ष क्या है, ठीक है, लोकसभा की सीटों की पुनर्सीमांकन कौन से वर्ष की जनगणना के आधार पर किया गया, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति की सीटों का पुनर्निर्धारण वो कौन सी जनगणना के आधार पर किया गया। ये तीन चीज, तीन अलग अलग स्टेटमेंट है, इन तीनों अलग अलग स्टेटमेंट से क्वेश्चन पूछा जाएगा, तो इन तीनों ही स्टेटमेंट्स को आपको पता रहना चाहिए कि ये कहां कहां से है, ठीक है, ये चीजें हैं, ये आपके क्लियर कर लेना है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। हो अधिनियम इस बारे में कुछ दिशा निर्देश देता है कि ऐसा परिसीमन किस तरीके से संभव बनाया जाए, ठीक है। जैसे ये लोकसभा का सीमांकन आप देखेंगे तो किस तरीके से किया गया है, यहां पर देखिए देखो ऐसे हम पूरे भारत को उसमें बांटते हैं, निर्वाचक क्षेत्रों के अंदर बांटते हैं। तो जब यहां पर हम लोकसभा की बात कर रहे हैं और राज्यसभा की बात कर रहे हैं, ठीक है, लोकसभा और प्लस राज्यसभा की बात कर रहे हैं। तो जैसे यहां पर देखो कि जम्मू कश्मीर है, है ना, लोकसभा की कितनी सीटें होंगी, राज्यसभा की कितनी सीटें होंगी। लद्दाख से लोकसभा की एक सीट है, राज्यसभा की नहीं है, है ना। ये निर्वाचन क्षेत्रों में हमने डिवाइड किया, टोटल नंबर सीट कि हर राज्य की कुल सीटें कितनी है, कुल सीटों में उत्तर प्रदेश में 80 सीट लोकसभा के लिए, 31 राज्यसभा के लिए, ये निर्धारित की गई है। अब 80 सीटों के लिए इसको बराबर बराबर ऐसे टुकड़ों टुकड़ों में ऐसे ऐसे बांटा जाएगा, है ना, निर्वाचन क्षेत्रों में बांटा जाएगा, अलग अलग निर्वाचन क्षेत्र जहां से एक उम्मीदवार खड़ा होगा। ये हमारा निर्धारण यहां पर है। अब निर्वाचन परिसीमन आयोग दो तरीके से डिलिमिटेशन जो परिसीमन करता है, डिलिमिटेशन कमीशन जो है वो दो आधार पर करता है, ये ध्यान रखिएगा। अधिनियम में नए परिसीमन आयोग को यह जिम्मेदारी दी गई कि वह संसदीय एवं विधानसभाई निर्वाचन क्षेत्रों का सीमांकन करे, दोनों के लिए, ठीक है। यानी कि आप लोकसभा, राज्यसभा इसके लिए, ठीक, तो राज्यसभा तो प्रोपोर्शनेट हो गई, वो तो उसके ऊपर आता है, क्या नाम है, आनुपातिक प्रतिनिधित्व के आधार पर आता है, तो कुल नंबर की संख्या उसमें कुछ लेना है देना है नहीं। तो लोकसभा की सीटों का सीमांकन है वो करना और विधानसभा की सीटों का सीमांकन करना, ये काम परिसीमन आयोग को दिया गया। अब आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा कि परिसीमन आयोग निम्नांकित में से किन किन सीटों के लिए या किन किन चुनावों के लिए सीटों का निर्धारण या पुनर्सीमांकन करता है, और उसमें फिर आपको ऑप्शन दे दिया जाएगा, और उसमें कहा आपसे पूछ लिया जाएगा, और उसमें आपको दे दिया जाएगा राज्यसभा के उपसभापति, फिर आपको दे दिया जाएंगे लोकसभा के सांसद, ठीक है, फिर उसमें आपको दे दिया जाएगा राज्य विधानसभा के अध्यक्ष, ठीक है, और फिर दे दिया जाएगा राज्य विधानसभा के सदस्य। तो इस तरह से इनडायरेक्टली पूछेंगे, आपको डायरेक्टली नहीं कहेंगे कि विधान एमएलए या एमपी, इनडायरेक्टली पूछेंगे, तो ऐसे में आपको आंसर देना पड़ेगा, ठीक है, कि विधानसभा और लोकसभा इन सब चीजों के लिए जो सीटें होती है, जिसको हम लोकसभा की सीट को हम संसदीय क्षेत्र की सीट बोलते हैं, इनका पुनर्सीमांकन पुनर्निर्धारण जो है करने का काम डिलिमिटेशन कमीशन ने किया। अब डिलिमिटेशन कमीशन जो है इसके बारे में ये ध्यान रखिएगा कि कुछ प्रमुख चीजें हैं जो आपको समझना है डिलिमिटेशन कमीशन का। एक पहली चीज जो आपको यहां पर दी नहीं गई है, बुक में नहीं है, अवेलेबल नहीं है, कि डिलिमिटेशन कमीशन अगर बना दिया गया और इसने जो भी डिसीजन दे दिया, जो भी निर्णय दिया, वो फुल एंड फाइनल है, अंतिम है, कुछ भी कर लो नहीं कर सकते इसका, ठीक है। इसका जो निर्णय है, इसका जो निर्णय है वो अंतिम है, अंतिम है, अंतिम मतलब फाइनल है। अंगद का पाव देखा है आपने? अगर पुराने आपने हमारे धार्मिक जो ग्रंथ पढ़े हों या उनका डायरेक्ट चित्रांकन या फिल्मांकन देखा हो, तो अंगद होते थे वो पैर जमा लेते थे कहीं, और एक बार पैर जमा दिया तो दुनिया की कोई ताकत आ जाए, इवन रावण तक पैर नहीं हिला पाया। यानी कि जो कर दिया तो पैर लगा दिया तो लगा दिया, टिक गया तो टिक गया, फाइनल है, अब ना बदलेगा, है ना। सुपर पावर, कुछ भी करने की पावर, फाइनल पावर उसी के पास, कोई भी नहीं कर सकता, चेंज ही नहीं कर सकता। तो ये डिसीजन डिलिमिटेशन कमीशन का है। अगर डिलिमिटेशन कमीशन ने, परिसीमन आयोग ने ये डिसाइड कर दिया कि भाई एक राज्य की सी, एक विधानसभा सीट का सीमांकन जो हम कर रहे हैं वो फलाना फलाना क्षेत्रों को मिलाकर के किया जाएगा, सीमांकन कर दिया। अब जो पुनर्सीमांकन होता है ना, तो वोट भी इधर उधर हो जाते हैं। सीमांकन बड़ा टफ काम है, बड़ा खतरनाक काम है। तो समझिए इसको कैसे समझते हैं। मान लेते हैं कि एक राज्य है, अब इसमें पहले ये सीटें थी, इस तरीके से सीटें थी, ठीक है, ये सीटें थी, इसका बंटवारा था। अब ये सीट थी तो हो सकता है कि एक उम्मीदवार है, है ना, एक रामू नाम का उम्मीदवार है, ठीक है, रामू नाम का उम्मीदवार है, रामू काका, शोले वाले हमारे रामू काका, ठीक है, वो उम्मीदवार हैं, वो इलेक्शन लड़ते हैं, उनका होल्ड है इस क्षेत्र पर, बहुत मजबूत पकड़ है इस क्षेत्र के लोगों पर, लोग उनको पूजते हैं, लोग उनको बहुत मानते हैं। लेकिन उसी के साथ वाला जो दूसरा निर्वाचन क्षेत्र है वहां पर उनका बिल्कुल भी होल्ड नहीं है, वहां पर लोग उनको बिल्कुल पूछते भी नहीं कि कौन है रामू, कौन है रामू काका, है ना, कुछ भी करता हो हमारे लिए क्या करता है, ठीक है, ऐसा है। अब ऐसे में वहां पर हो गया पुनर्सीमांकन। मान लीजिए डिलिमिटेशन कमीशन इसको पुनर्सीमांकित कर रहा है, और उसने क्या किया, उसने इस निर्वाचन क्षेत्र को बढ़ा करके यहां तक कर दिया, इतना डाल दिया, इतना बड़ा कर दिया। अब रामू को तो दर्द होगा, परेशानी होगी, दुख होगा। क्यों? क्योंकि इतने क्षेत्र के लोग तो इसको वोट दे रहे थे, लेकिन ये जो नया क्षेत्र जोड़ दिया गया ये तो वोट नहीं दे रहे, इसके तो वोट कट गए, इसका वोट बैंक कम हो गया, तो दुख होगा ना, उस पार्टी को भी दुख होगा जिस पार्टी का कैंडिडेट था रामू। तो फिर वो ऐसे में अड़चने डाल सकते हैं, आरोप लगा सकते हैं कि भैया डिलिमिटेशन कमीशन गलत तरीके से काम कर रहा है, भेदभाव वाले काम तरीके से काम कर रहा है, ये हमें हरवाना चाहता है, इसलिए इसने पुनर्सीमांकन किया, गलत किया। और हर कोई ऐसे ही बोलता, कोई भी पार्टी होती सब यही मामला उठाते। अब समझदार थे हम, है ना, हमारे संसद में जो कानून बनाने वाले लोग समझदार थे, उनको पता था कि ये प्रॉब्लम आएगी डिलिमिटेशन कमीशन के सामने, तो इस समस्या को जड़ से ही मिटा दो, मामला ही खत्म।
चलिए कोई बात नहीं, हो गया ठीक। थोड़ा सा प्रॉब्लम होती है यहाँ पर, टेक्निकल एरर हो जाता है मेरा, चिंता मत करा करें, रिलैक्स रहा करें मजा से, है ना, क्लास पे फोकस करें बस मजे से। हाँ कृष्णा सुरुचि को वाईफाई दे बस तू, है ना। वैसे तेरे को काम के लिए बोल दे तो नहीं करेगा, लेकिन वाईफाई देने के लिए लड़की को दे देगा। थोड़ा वाईफाई हमें भी दे दे, यहां पर भी मैं भी हॉटस्पॉट हॉटस्पॉट ऑन कर रहा हूं, दे जरा वाईफाई, थोड़ा नेटवर्क मेरे पास भी लेकर के आओ। तुम्हारे बस लगा रहता है, सब लोग लगे रहोगे चैटिंग में कि कैसे मौका मिले, बस मौका मिलते चालू, है ना, लाइन फुल ऑन है। पढ़ाई पे ध्यान दे लो, फायदा हो जाएगा। थोड़ा इधर तो फोकस कर लो, स्टडी पे फोकस करो, तो इधर चीजें कामयाब हो जाओगे, ठीक है। चले आगे चलते हैं। हम कहां पर थे भाई? हम एक अलग स्टोरी पर थे, यहां पर दूसरी स्टोरी चल रही थी, फुल एंड फाइनल वाली। तो ये सारी की सारी चीजें जो हैं हमें पता थी। हमारे नेता लोग इतने तो समझदार हैं, उनको पता है कि भाई डिलिमिटेशन कमीशन अगर कोई भी डिसीजन लेगा, सीमाओं का पुनर्निर्धारण करेगा, तो सब लोग उसका अपोजिशन करेंगे और सभी जाएंगे कोर्ट में जाकर के पहुंच जाएंगे, ठीक है, कोर्ट में जाकर के मामला उठाएंगे, या पार्लियामेंट में कोई पार्टी होगी, ठीक है, जो अभी पावर में है, लेकिन डिलिमिटेशन हो गया, सीमाओं का पुनर्निर्धारण हो गया और उससे उस रूलिंग पार्टी को नुकसान हो रहा है, तो फिर वो भी उसके डिसीजन को चेंज करने के लिए कोशिश कर सकती है। तो ऐसे टकराव हो ही ना, इस तरीके की समस्या हो ही ना, इसलिए हमने फुल एंड फाइनल कर दिया कि भाई ठीक है, जो भी चीज है डिलिमिटेशन कमीशन ने आदेश दे दिया तो वो आदेश ऊपर वाले का आदेश है, उसको बदल नहीं सकते, फाइनल है। अब उसके खिलाफ ना तो आप कोर्ट में जा सकते, ठीक है, कोर्ट में नहीं जा सकते, बिल्कुल नहीं जा सकते। जबकि भारत में कोई भी मामला हो, कोई भी इशू हो, आप जुडिशियल रिव्यू से उसको रोक नहीं सकते हैं। न्यायिक पुनरीक्षण जिसको बोलते हैं ना, सुप्रीम कोर्ट की और हाई कोर्ट की जुडिशियल रिव्यू की पावर, इवन नाइन्थ शेड्यूल जिसके ऊपर जुडिशियल रिव्यू से उसको बाहर किया गया था 2000 में 7 में, उसको भी केशवानंद भारती केस वाली डेट से न्यायिक समीक्षा के अंतर्गत ले लिया है। तो ये एक ऐसी चीज है जिसका ना तो आप जुडिशियल रिव्यू करवा सकते हो, न्यायिक पुनरीक्षण होगा ही नहीं, कोर्ट में जा ही नहीं सकते भाई, मामला खत्म, इसने जो डिसीजन दिया फाइनल। ना ही संसद, ठीक है, कोर्ट में नहीं जा सकते, संसद संसद इसके निर्णयों को नहीं चेंज कर सकती, एक्ट बना करके संशोधन करके कुछ भी कर ले नहीं बदल सकती, ये भी प्रावधान कर दिया।
तो इसका मतलब डिलिमिटेशन कमीशन जो भी डिसीजन लेगा वो फुल एंड फाइनल है, ना पार्लियामेंट उसमें रोल प्ले कर सकता है, ना ही कोर्ट उसमें रोल प्ले कर सकता है। ये चीज इंटरेस्टिंग है, ये याद कर रहे हैं ना, बुक के अंदर नहीं है। यहां से क्वेश्चन आएगा, क्वेश्चन हमेशा पूछ लिया जाएगा कि परिसीमन आयोग के किसी निर्णय के खिलाफ आप निम्नांकित में से कौन सी जगह पर अपील या याचिका या शिकायत दर्ज कर सकते हैं, ठीक है, और उनकी शिकायत की सुनवाई हो सकती है, उसके आदेश को बदला जा सकता है। और आपको विकल्प दे देंगे नीचे सुप्रीम कोर्ट, फिर दे देंगे राष्ट्रपति, फिर दे देंगे संसद, फिर आपको दे देंगे राज्य के राज्यपाल, ठीक है, या नीचे दे देंगे किसी में नहीं, चौथा ऑप्शन दे देंगे किसी इन ऊपर में से किसी में भी नहीं। तो नन ऑफ the above इसका करेक्ट आंसर रहेगा। ये चीज ध्यान रखना है, इसमें घूमना नहीं है, क्योंकि मैक्सिमम मैंने देखा है सब लोग इसी माइंडसेट में रहते हैं कि हाँ सुप्रीम कोर्ट में तो मामला जा ही सकता है, और कुछ हो ना हो सुप्रीम कोर्ट तो है, सुप्रीम कोर्ट जिंदाबाद लेकर के चलो, लेकिन ये नहीं जाएगा भाई, ये फाइनल है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं नेक्स्ट पर। ये बाकी चुनाव संबंधी जो अन्य अधिनियम है ये आपके काम के नहीं है, तो वो फ्रेंकली मैं आपको बता रहा हूं बिल्कुल भी काम के नहीं है। इन सबको आप छोड़ दीजिए। आपके पास अगर बुक हो तो बुक खोल लीजिएगा, देखो बुक में, ठीक है, और यहां पर चुनाव संबंधी अन्य अधिनियम हैं ये जो हैं और नियमावलियां हैं, संबंधित आदेश हैं, कोई लेना देना नहीं है। इन मेन अधिनियमों को हम पढ़ लेंगे, दल बदल कानून में पढ़ लेंगे एक को तो जो आगे आने वाला है, एक को हम चुनाव सुधार में पढ़ लेंगे, इलेक्शन रिफॉर्म्स जो है ना उसमें हम कर लेंगे, लेकिन यहां पर इनका कोई रिलेवेंस बनता नहीं है। हाँ, अगर आपकी आत्मा की शांति नहीं हो रही, संतुष्टि नहीं आ रही, दिल पुकार रहा है ना, दिल पुकारता बहुत है आप लोगों का तुरंत कि ना रहा नहीं जाता, एक बार तो देख ही लेते सर, दिल है बेचैन, दिल्ली जाए कि उज्जैन, इस तरीके की होती है ना, बेचैनी है, पूरी कर लेते हैं, दर्द है, है ना, जाना तो है कहीं ना कहीं, चले जाएं, देखना तो है, देख ले, तो देख लो बस, काम का नहीं है, स्किप कर देना। ये लो, ये चीजें मैं बोलूंगा भी नहीं, पढ़ाऊंगा भी नहीं, क्योंकि काम का है ही नहीं, ठीक है, टाइम वेस्ट है, स्किप कर देना, बिल्कुल स्किप कर देना। इनको हम इलेक्शन रूल्स में उसमें देखेंगे, बुक के अंदर इनको स्किप कर देना है, आपके काम के नहीं है, ठीक है। इन सबको हम उसमें ऑलरेडी या तो हम उसमें पढ़ चुके हैं, जैसे ये एनसीटी दिल्ली एनसीआर वाला जो दिल्ली राजधानी, जो दिल्ली का क्षेत्र से संबंधित था, इसको हम यूनियन टेरिटरी वाले चैप्टर में पढ़ चुके हैं। कुछ राज्यों के लिए विशेष प्रावधान, special provisions for some states and union territories, उसमें भी पढ़ चुके हैं। और आने वाला जो समय इलेक्शन रिफॉर्म्स, चुनाव सुधार जो चैप्टर आएगा उसमें भी पढ़ने वाले हैं। तो यहां पर उनका कोई रिलेवेंस है नहीं, है ना, ये बिना बात के दिए हुए स्किप कर दीजिए, ठीक है। नियमावलियां वगैरह वगैरह ये सब आप स्किप कर दीजिए।
कोई लेना देना नहीं है। दल बदल कानून का अलग से पूरा चैप्टर ही है, पूरा चैप्टर ही आप पढ़ने वाले हैं, तो यहां पर लेना देना नहीं है कि लोकसभा और राज्यसभा में जो दल बदल का क्या कानून है, ठीक है। पूरा का पूरा नया चैप्टर ही आएगा। अगला चैप्टर जो है इसके बाद शायद सेवेंटी फोर्थ चैप्टर शायद उसी से रिलेटेड ही है, है ना। आदेश वादेश कोई काम का नहीं है आपका, ठीक है। बस इतना ही ध्यान रखना था, इतना ही था आज का आपको जो ध्यान रखना है, ठीक है। तो आज की शांति संतुष्टि मिली, सेवेंटी सेकेंड चैप्टर खत्म। आपको बड़ी खुशी मिली होगी कि अरे वाह सर एक ही क्लास में करा दिया आप तो चैप्टर, मजे आ गए। आज तक तो ऐसा हुआ नहीं कि एक ही क्लास में एक चैप्टर हो जाए, लंबा लंबा चलता है चैप्टर काफी लंबे। लेकिन ध्यान रखिए कि वो जानबूझ करके लंबा नहीं करता हूं मैं, उसकी डिमांड के हिसाब से होता है, ठीक है। डिमांड देखी जाती है कि चैप्टर की डिमांड क्या है, इंपॉर्टेंस कितना है, योगदान कितना है, उस हिसाब से उसकी लेंथ जाती है ना। जैसे नॉर्मली हर चैप्टर अपना बहुत लंबा लंबा चलता है, लेकिन कुछ छोटे भी हैं, जैसे पढ़ाए, जैसे आपको अन्य पिछड़ा वर्ग आयोग, राष्ट्रीय अनुसूचित जाति जनजाति आयोग, वो सिमिलर से थे, है ना। तो एक में हमने एक्सप्लेन कर दिया, बाकियों को छोटा छोटा कराया, है ना। महाधिवक्ता उसका हमने कराया, और भी जो चीजें कराई। ऐसे ये भी चैप्टर था, ज्यादा लंबे का था नहीं, एक ही बार में खत्म, मामला समाप्त, सेवेंटी टू खत्म। इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें मैंने बता दी हैं, वहां से क्वेश्चन आएगा, प्रीलिम्स में क्वेश्चन आएगा, मेंस में जो क्वेश्चन आएगा वो इलेक्शन रिफॉर्म से आएगा, चुनाव सुधार से आएगा, जो हम अगला चैप्टर करने वाले हैं, वो बहुत लंबा चलेगा, बहुत डिटेल से चलेंगे। उसमें हम देखेंगे कि आजादी के बाद से लेकर के अब तक किस किस तरीके के चुनाव सुधार भारत में हुए। इंटरेस्टिंग मजेदार मजेदार किस्से कहानियां आपको उसमें सुनाएंगे, फिट हो जाएगा दिमाग में, भूलोगे नहीं कभी भी। हाँ, एक और चीज है, कोर्स जब भी ज्वाइन करें अनअकैडमी का तो एल वाई लाइव कोड यार अप्लाई करो इसको। आप लोग आप भूल जाते हो शायद इस कोर्स कोड को लगाना, बाकी कोड भर भर के कर रहे हैं, पर्सनल गाइडेंस नहीं भी मिल रही, बातचीत भी नहीं हो रही, मैनेजर असिस्टेंट से बातचीत हो रही है फिर भी लगे हैं। यहाँ पर डायरेक्ट मेरे से ही बातचीत होती है, मैं ही गाइड भी करता हूँ, फिर भी समझ में नहीं आता, बाद में आता समझ में, जब प्लस का कोर्स ले लेते हैं उसके बाद फिर कहते हैं कि सर हमसे तो गलती से हो गया सर, हमें गाइडेंस चाहिए नहीं मिल रही। फिर बाद में कुछ भी नहीं हो सकता है, चिड़िया चुग गई खेत, फिर नहीं होगा, ठीक है। तो अगर चाहिए कि वहां पर तुम्हें अनअकैडमी का कोर्स ज्वाइन करने के बाद कोई दिक्कत ना आए, हर मामले में गाइडेंस मिले, तो मेरे से कॉन्टेक्ट कर पाओ, टीचर के साथ बातचीत कर पाओ हर चीज में डायरेक्ट, तो ये रेफरल कोड आपके लिए ही है, L Y L I V E, इसको ध्यान रखिएगा। इसी रेफरल कोड को लगाना है। कभी भी अनअकैडमी का कोर्स ज्वाइन करें, इस कोड को अप्लाई करके लीजिएगा, एग्जाम पास होने तक पर्सनल गाइडेंस मिलेगी। मेरी डिटेल्स सारी की सारी आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएंगी, टेलीग्राम चैनल पर मैंने डाली हुई है, अवेलेबल है, डायरेक्ट कॉन्टेक्ट कर सकते हैं सीधा। और सीधा वीडियो कॉल पर भी एक सेशन रख करके आपको स्टार्टिंग का गाइडेंस सेशन रखते हैं, strategy session रखते हैं, और फिर मेरा फोन प्राइवेट नंबर आपके पास रहता है पर्सनल, कभी भी जब भी बात हो कर डायरेक्ट कॉन्टेक्ट कर सकते हो, सीधा मेरे से ही संपर्क होता है।
वही चीज है जो एग्जाम पास कराएगी, ये ध्यान रखना। इसका अंतर बाद में पता चलेगा जब हमारे कुछ कैंडिडेट्स पास होकर के आएंगे ना आपके सामने, जिनको लेकर के आएंगे, फिर जो प्रॉपर पर्सनल मेरे ही स्टूडेंट होंगे, जिनको मैंने ही गाइड किया, रेगुलर किया, क्योंकि मैं कर रहे हैं, पता है मेरे को रेगुलर कर रहे हैं और उनमें से निकलेगा रिजल्ट, तब आपको समझ में आएगा कि आपने जो टाइम वेस्ट किया और इधर जो मैं बोल रहा हूं उसमें क्या फर्क है। तो कभी भी अगर आप चाहते हैं कि आपका रिजल्ट हो जाए बढ़िया तरीके से, श्योरिटी से, तो एक प्रॉपर गाइडेंस पर्सनली आपके लिए जरूरी है, एक वही आपको पास कराती है। ये सिद्ध तथ्य है, है ना, प्रूव्ड फैक्ट जिसको आप बोलते हैं वो है ये, और ये वास्तविकता है। क्योंकि वो पर्सनल गाइडेंस देने के लिए हमें अपनी पर्सनल लाइफ से टाइम निकाल करके देना पड़ता है, अपना खुद का टाइम, और उसके लिए कोई पेमेंट वेमेंट नहीं होती है। वो हमारी एक एथिकल ड्यूटी है जो मैं फुलफिल करता हूं कि हाँ ठीक है भाई, ये बच्चा हमारे बिलीव पर आया तो अब इसके लिए मैं जान लड़ा दूंगा, इसको तो कुछ भी हो जाए कहीं ना कहीं कामयाब जरूर होगा, कोई ना कोई सीट तो दिलवाएंगे इसको, है ना, वो जान लड़ा देंगे। तो वो नैतिक जिम्मेदारी एक अपनी निभाते हैं। लेकिन उसके लिए आप भी कम से कम ये कोड अप्लाई कीजिए तभी होगी। इसको अप्लाई करके आइए, और अप्लाई करके फिर आते हो तो फिर प्रायोरिटीज होती है मेरी भी, है ना, कि मैं उनको ज्यादा ध्यान पहले प्रायोरिटी पर रखेंगे ना, जो हम पे बिलीव करके जिन्होंने लगाया है, जो आए हैं उम्मीद में कि हाँ भी सर से के साथ जुड़ेंगे, उनके साथ जुड़ करके करेंगे, तो फिर उनको ज्यादा प्रायोरिटी देनी ही पड़ती ही है, पड़, पड़ेगी ही। तो वो अगर चाहिए तो एल वाई लाइव कोड हमेशा लगाना, टेलीग्राम चैनल देखना, वहां पर वीडियो गाइडेंस के मैंने कई सारी वीडियो क्लिपिंग्स डाली हुई हैं, ठीक है। और बाकी क्लासेस तो आपको सबकी मिलेंगी, ऐसा नहीं है, काफी स्टूडेंट इस चीज में भी कंफ्यूजन में है कि सर ये कोड लगाने पर केवल आपकी ही क्लास मिलेगी क्या, दूसरों की क्लास नहीं मिलेगी? ऐसा नहीं है, ठीक है, सबकी मिलेगी, जितने भी टीचर है सबकी क्लास मिलेगी, हर लैंग्वेज में मिलेगी, हिंदी इंग्लिश बाइलिंगुअल तीनों में मिलेगी, नोट्स भी मिलेंगे, सब कुछ मिलेगा। गाइडेंस सबसे इंपॉर्टेंट है, डिस्काउंट भी टेन परसेंट डिस्काउंट जो है वो भी मिलेगा। सबसे इंपॉर्टेंट है गाइडेंस, वो मैं दे सकता हूं आपको प्रॉपर पर्सनली, जो कहीं नहीं मिल सकती, डायरेक्ट सीधा रेगुलर बार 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 बार, ठीक है। तो वो अगर चाहते हैं सीरियसली, अगर सीरियस कैंडिडेट हैं बिल्कुल, तो एल वाई लाइव कोड लगा करके आप हमारे पास आ जाइए, मेहनत करवा देंगे आपको, ठीक है। और कुछ ना सही, शॉर्टकट है नहीं कुछ भी हमारे पास, ना ही शॉर्टकट का कोई फॉर्मूला है कि भाई इतना सा ही करके करवा देंगे, मेहनत करा देंगे, बाकायदा तरीका बता देंगे मेहनत का, ठीक है, नोट्स बनाने का, पढ़ने का, ये सारी चीजें, समस्याओं के समाधान का, मेहनत करके एक इंसान बना देंगे, एक सक्षम व्यक्ति बना देंगे जो कहीं ना कहीं पास होगा, फेल नहीं होगा लाइफ में, कहीं पर भी फेल नहीं होगा, एक सीट उसके लिए जरूर कहीं ना कहीं रहेगी, ठीक है। तो उस पर फोकस रखना है, तो इसको भी यूज कीजिए। आपके लिए <laughs> यूट्यूब पर इतनी सारी क्वालिटी की डिटेल में क्लासेस करवाई हैं, कहीं पर नहीं मिलने वाली, इतनी लाइन बाय लाइन बहुत विस्तार से डिटेल्ड क्लासेस नहीं मिलेंगी, ये भी ध्यान रखना है, ठीक है। इतना सारा एंटरटेनमेंट के साथ आपके लिए मैं कार्टून भी बन जाता हूं, पता है <laughs> कई बार वो डेडिकेशन होता है, मजा आता है आपके साथ स्टडी करने में। और शेयर करा करो यार, आप लोग लाइक शेयर नहीं करते हो, पता नहीं क्या। छोटी मोटी क्लासेस जिसमें छिपकली मिल गई, आज उसने उसको चाकू मार दिया, क्यों चाकू मारा इसकी जांच पड़ताल करते हैं, है ना, डायनासोर का अंडा मिल गया, ऐसी क्लासेस के लिए तो भाई साहब भर भर करके वीडियो देखे जा रहे हैं, लाखों में व्यूज आ रहे हैं। और जो आपको कंटेंट पढ़ा रहे हैं, जहां से आपका एग्जाम निकलना है, जो एग्जाम का स्टैटिक पोर्शन है, syllabus का 98% एरिया है, उसके ऊपर व्यूज ही नहीं है। क्यों? क्योंकि उसमें उनको लगता है कि ना केवल वो 2% कर लें बस, उस 2% को देखने से हम पास हो जाएंगे। वो बहुत बड़ी मिथ्या है, बहुत बड़ा गलत धारणा है, ये ध्यान रखिएगा। उन चीजों में जाना ही नहीं है, वहां से नहीं आते हैं सवाल। टाइम वेस्ट करने के बाद फिर समझ में आएगा, है ना। वो दो दो तीन तीन घंटे एक ही चीज में कि छिपकली मिल गई, नई छिपकली खोजी, है ना, तेल के दाम बढ़ गए, है ना, तेल के दाम कम हो गए, डोनाल्ड ट्रंप ने मारा मुक्का अपने असिस्टेंट को, है ना, नरेंद्र मोदी को आई छींक, इस तरीके की खबरें, मतलब फलाना फलाना व्यक्ति की हत्या, और गजब, उसको देख रहे हैं आप, मजे से देख रहे हैं, एनालाइज, और उसमें चटकारे ले लेकर के देख रहे हैं कि वाह, खबरें नहीं आती हैं भाई, ठीक है। अगर ऐसा होता तो जो न्यूज रीडर हैं, जो हमारे न्यूज चैनल पर टीवी एंकर्स हैं, वो सबसे बड़े दाता होते UPSC के लिए, वहीं से पास हो जाते, ठीक है। तो हमेशा सारी की सारी चीजें जो है वो सही चीजों पर फोकस करना है। स्टैटिक पोर्शन सबसे इंपॉर्टेंट है। UPSC के syllabus का 98% एरिया स्टैटिक है, ठीक है, इसी पर ही फोकस करना है पहले, फिर बाकी चीजों पर जाना है। जब ये कर लोगे ना, तब आप इंटरलिंक कर पाओगे, तब आप कनेक्ट कर पाओगे। टीचर तो कर देगा, क्योंकि टीचर को तो पता है, उसको तो नॉलेज है भाई, टीचर को तो नॉलेज है, उसको तो आता है। लेकिन तुम्हें देखना है कि तुम्हें वो स्टैटिक पोर्शन आता है कि नहीं। जब तक तुम्हें नहीं आएगा तब तक इंटरलिंकिंग का उस वो चीजें कुछ भी नहीं होंगी। तो पहले खुद सक्षम बनो, पहले स्टैटिक पोर्शन को करो, ठीक है। आपको निबंध लिखने के लिए पहले लिखना आना चाहिए, पहले आपको वाक्य बनाना आना चाहिए, ठीक है। वाक्य बनाने के लिए पहले आपको शब्द आने चाहिए, ठीक है। एबीसीडी आएगी तभी आप सेंटेंस लिख पाओगे, तभी आप वर्ड बना पाओगे। वर्ड बनाना आएंगे तभी आप सेंटेंस बना पाओगे, सेंटेंस बनाने आएंगे तभी आप उसको पैराग्राफ में लिख पाओगे, ठीक है। स्टेप ये चीजें होती हैं। डायरेक्ट जंप करके कि इतनी ही चीज पढ़ लो इससे सब कवर हो जाएगा, नहीं होगा कभी भी। तो हमेशा स्टैटिक पोर्शन पर फोकस करें, इंपॉर्टेंट है। शेयर करना जरूरी है। आप शेयर नहीं करते हैं, ये एक बहुत विडंबना की बात है। तो हमारे जैसे बहुत सारे एजुकेटर जो कुछ ही गिने चुने हैं, जो चाहते हैं कि ईमानदारी से आपको हम फ्री में करा दें यूट्यूब पर सारा काम, तो वो नहीं करा पाते हैं, क्योंकि ऑडियंस को क्या पसंद है, छोटी छोटी चीजें, फार्मूला, एक ही क्लास में सारी चीज इतना इतना कर लो, है ना, जन्म घुट्टी दे दी जाए, कोई साइंस का फॉर्मूला मिल जाए, है ना, कोई मंत्र दे दिया जाए ऐसे, आबरा का डाबरा, है ना, मैं बन गया ये वगैरह वगैरह है, सब कुछ घोट हो गया। ऐसा कुछ नहीं होता है, वो बेवकूफ बनाने वाली चीजें हैं, ध्यान रखना है। एग्जाम पास करना है, मेहनत करनी पड़ेगी, मेहनत का कोई सब्स्टिट्यूशन नहीं है, एफर्ट डालना पड़ेगा, ठीक है, फुल ऑन मेहनत करनी पड़ेगी और सही दिशा में मेहनत करनी पड़ेगी। ऐसे ही मेहनत नहीं जैसे कई सारे स्टूडेंट्स करते हैं जो गलती करते हैं, पांच पांच छह छह साल से पढ़ रहे हैं, सब कुछ पढ़े जा रहे हैं, कुछ भी पढ़े जा रहे हैं, लेकिन पास नहीं हो रहे, रिजल्ट नहीं आ रहा। रीजन क्या कि डायरेक्शन सही नहीं है। सही डायरेक्शन होना भी जरूरी है, गाइडेंस होनी भी जरूरी है, है ना। तो टीचर के संपर्क के साथ वो गाइडेंस रेगुलर आती है। इसीलिए पेड कोर्स पर ज्यादा फोकस करते हैं, उसी पर सारे टीचर वहां पर बहुत बढ़िया वाली क्वालिटी देते हैं, अपनी हाईएस्ट क्वालिटी सभी टीचर वहां देते हैं। रीजन क्या? क्योंकि उनको पता है कि यहां पर केवल सीरियस कैंडिडेट है, सीरियस स्टूडेंट है, जिसको पता है, जिसको जो मेहनत करने के लिए आया है, जो पास करना चाहता है। और यूट्यूब पर आप देखोगे कि उस तरीके की क्वालिटी की बहुत कम ही क्लासेस आपको मिलेंगी। हालांकि मैंने तो अपनी पूरी की जो जिस तरीके से प्लस पर पढ़ाते हैं वैसे यहाँ पर भी पढ़ा दी आपको चीजें, ताकि कम से कम मेरे दोस्त जो अफोर्ड नहीं कर पा रहे उनको भी मिले। लेकिन मजा नहीं आता देखने करके यार व्यूज ही नहीं है, कोई देख ही नहीं रहा, शेयर ही नहीं कर रहा। फिर लगता है कि यार क्यों पढ़ाएं जब इनको पढ़ना ही नहीं, इनको उसी भेड़ चाल में चलने दो जिससे फेल होना है, होते रहो फेल, है ना। उन पर फोकस करो जो सीरियस है, उनके लिए क्वालिटी दो। तो ऐसी प्रवृत्ति मत आने दो। हम चाहते हैं कि आप लोग, अगर आपको क्वालिटी एजुकेशन चाहिए तो आपको भी इक्वली पार्टिसिपेट करना पड़ेगा, भागीदारी करनी पड़ेगी, शेयर करना पड़ेगा। शेयर करो, खूब सारा शेयर करो। क्लास शुरू होने से पहले ही क्लास को शेयर कर दिया करो, क्लास खत्म हो जाए तो भी शेयर करो सबके पास, अपने सारे दोस्तों के पास, जान पहचान वालों के पास, सबको बताओ कि देखो ये भी क्लास है जो डिटेल में एक बार पढ़ ली तो खत्म, मामला खत्म, दोबारा करने की जरूरत नहीं, कहीं से करने की जरूरत नहीं, एक सवाल गलत नहीं होगा, इस चीज की भी श्योरिटी है, ठीक है। तो ये सारी चीजें आपको करनी है। चलिए, अब आपका कोई सवाल है तो आप मेरे से पूछ सकते हैं, जो भी आपको मेरे से जानना है तो हम आपके सवालों का जवाब यहां पर देंगे। और अरे यार, ये वाहियात किस्म के लोग भी आते हैं कई सारे, इनको नाम बदल बद, लगाने में भी शर्म नहीं आती इनको कि किस तरीके का नाम, क्या सोच रख करके नाम रखते हो फलाना फलाना की। थोड़ा तो देख लिया करो, यूपीएससी एस्पिरेंट हो, थोड़ा तो तमीज होनी चाहिए तुम लोगों में। बहनों के लिए, लड़कियों के लिए इतना गंदा शब्द यूज करना, किसी की भी बहन हो, बहन तो बहन ही है, ठीक है, उसके लिए उल्टा सीधा लिख रहे हो तुम, हद है यार, धिक्कार है ऐसे लोगों पर। पता नहीं कहाँ से आते हो तुम लोग, शर्म की बात। तुम्हारी बेटी होगी कभी, तुम्हारी पत्नी होगी, उसके बारे में कोई बोलेगा तब तुम्हें एहसास होगा, और मेरे को लगता है तब भी तुम्हें फर्क ना पड़ेगा शायद, इतना गिर चुके हो तुम, इतने नीच चीज में जा चुके हो ना कि दूसरों की बहन, दूसरों की माँ के लिए गलत बोलने से पहले सोच लो, अपने लिए भी सोचो। तुम्हारा भी और कुछ ना भी हो तो तुम्हारी भी माँ तो रहेगी ही, है ना। बहन नहीं भी है तो तुम्हारी बेटी तो होगी ही, पत्नी तो होगी ही, है ना, कुछ तो होगा, महिला का योगदान तो होगा, तो उसको ही स्वीकार कर लो। क्या गलत तरीके का नाम लिखते हो, है ना, मत करा करो यार ऐसे, ये बहुत खराब सोच को दिखाता है तुम्हारी, गलत सोच दिखाता है। कम से कम रिस्पेक्ट देना सीख लो, है ना। रिस्पेक्ट नहीं दे सकते तो अपनी गंदी सोच को कम से कम अपने तक ही रखो, दूसरी जगह फैला करके ये क्यों दिखा रहे हो कि तुम कितने गंदे हो। उससे तुम्हारी कोई बड़ाई नहीं होने वाली, तुम कुछ बड़े बनने वाले हो नहीं कि तुम्हें लगता कि वाह मैंने इसके नाम के, इसकी बहन के लिए मैंने ये लिख दिया तो मैं कितना बड़ा आदमी बन गया, मैंने उसको कितना नीचा दिखा दिया। तुमने उसको नीचा नहीं दिखाया, तुमने खुद को नीचा दिखाया, अपने परिवार को, अपनी मम्मी को, अपने पापा को, जो बड़ी उम्मीद पाले बैठे हैं कि देखो हमारा बच्चा है, हमारा बेटा है, नाम करेगा, उनको नीचा दिखाया है तुमने कि ये लिख रहे हो तुम। सुधर जाओ, इन चीजों में मत पड़ो, ये बकवास चीजें, इनमें जाना ही नहीं है, ठीक है। आप सभी का मैसेज जो है वो मैं देख लेता हूं, बीच में नहीं तो जब क्लास दोबारा से मैं रिवाइंड करता हूं तब भी मेरे को दिख जाती है, जरूर कुछ ना कुछ मैं देख जरूर लेता हूं कि क्या क्या है यहां पर, ठीक है। चलिए आंसर राइटिंग के लिए लिख लिया करो ना, मैंने क्वेश्चंस तो दे ही रखे हैं सारे के सारे, हर क्लास में मैं क्वेश्चन बोलता हूं उसको आंसर राइटिंग करके कमेंट बॉक्स में लिखा करो, मैं रिप्लाई करता हूं, मैं देखता हूं, मैं पढ़ता हूं खुद। आपको वहां पर एक लाइक मिलता है कई बार कि आपके कमेंट के ऊपर लाइक आया, मैं ही करता हूं लाइक, मैं देखता हूं कि किसने क्या क्या लिखा है, उसी डिमांड पर सारी चीजें मैं करता हूं, देखता हूं। तो आंसर लिखो बढ़िया तरीके से, ठीक है। खूब सारे क्वेश्चन जो प्री और मेंस के होते हैं वो सब यहां पर आपको दिया जाता है। ये चैप्टर जो था वो प्रीलिम्स से ज्यादा ओरिएंटेड था, प्रारंभिक परीक्षा में यहां से क्वेश्चन थोड़ा ज्यादा आएंगे, तो उसी तरीके के क्वेश्चन आपके लिए यहां पर बनाए हैं, ठीक है। चलिए, आपका कोई क्लास, कोई सवाल हो तो आप मेरे से पूछ सकते हैं, कोई भी सवाल जानना चाहते हैं, आपके मन में हो कोई सवाल। टाइमिंग क्लियर कर दूं तो टाइमिंग क्लियर कर देते हैं। टाइमिंग ये है हमारी भाई, 1 पीएम पर मेरी होती है बाइलिंगुअल, हिंदी इंग्लिश दोनों की क्लास यूट्यूब पर होती है, बाइलिंगुअल क्लास होती है, ठीक है। m laxmikant को स्टार्ट किया है बिल्कुल फर्स्ट चैप्टर से, आज ही पहला चैप्टर मैंने वहां पर समाप्त किया है, कंप्लीट किया है, ठीक। सेकंड जो होती है वो है 9 पीएम पर, 9 पीएम पर जो है वो हिंदी वाली क्लास होती है, ठीक है, जिसमें हम एनसीईआरटी और m laxmikant के जो बचे हुए चैप्टर वो मैं करवा रहा हूं, और बिल्कुल बेसिक से नए सिरे से बाइलिंगुअल वाली क्लास में laxmikanth स्टार्ट की है और नई चीजें उसमें जोड़ रहा हूं, बहुत सारी नई चीजें जो पिछले एक दो साल में हमने एक्सपीरियंस की, जो चीजें आई, तो और अपग्रेडेड वर्जन में वो क्लासेस आ रही हैं और ज्यादा बेटर तरीके से क्लासेस आ रही हैं, हालांकि डिटेल्ड हैं, बहुत ज्यादा डिटेल में है, ठीक है। मैराथन क्लास होती है तीन तीन घंटे की डेली एक बजे से, तो उसको आप ज्वाइन कर लेना।
आपकी एनसीईआरटी ट्वेल्थ क्लास की एनसीईआरटी की क्लास है ना, कल है, जो आईआर की एनसीईआरटी की बात कर रहे हैं ना आप लोग, कल क्लास है, घबरा क्यों रहे हो? कल उसको कंप्लीट, सेकंड चैप्टर कंप्लीट करा देंगे। दो ध्रुवीयता का अंत, बाइपोलरिटी, एंड ऑफ बाइपोलरिटी जो था, सोवियत संघ का विघटन हुआ वगैरह वगैरह, वो सारी चीजें कल की क्लास में रात को नौ बजे आए ना, निपटा देंगे, कवर करा देंगे, सब कंप्लीट हो जाएगा उसमें, चिंता की बात नहीं है। बुक लिस्ट के लिए मेरे को व्हाट्सअप कर देना, सारी बुक मिल जाएगी सचिन तुम्हें कि कौन कौन सी बुक पढ़नी चाहिए, किस किस तरीके की पढ़नी चाहिए। आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस करनी है तो आइकोनिक वाले कोर्स में चले जाओ, अभी भी मैं यही कहूंगा, वहां पर आंसर राइटिंग होती है, ठीक है। डिस्कॉर्ड नाम का ऐप मिलेगा, वहां पर रेगुलर क्वेश्चन अपलोड होते हैं, आपको आंसर लिख करके अपलोड करना पड़ता है, वहीं से चेक होकर के आ जाते हैं, आपको मॉडल आंसर भी दे दिया जाता है, ठीक। तो वो बहुत बेस्ट तरीका रहेगा। ऑप्शनल की चॉइस करते टाइम ये ध्यान रखना कि आपका इंटरेस्ट है कि नहीं, उस ऑप्शनल से रिजल्ट हो रहा है कि नहीं, उस ऑप्शनल का जीएस में योगदान है कि नहीं, और उस ऑप्शनल की मटेरियल और अच्छे एजुकेटर, अच्छे टीचर अवेलेबल हैं कि नहीं, अच्छी क्लासेस अवेलेबल हैं कि नहीं। ये चार फैक्टर्स हैं, इन चारों फैक्टर्स को ध्यान में रखते हुए फिर ऑप्शनल सेलेक्ट करना आप, ठीक है। फाइनल सिलेक्शन इसीलिए नहीं हो पा रहा क्योंकि बुनियाद में कमी है कोई ना कोई, अभी भी हम बुनियाद की तरफ ध्यान नहीं दे रहे हैं। एक बार फिर से बेसिक से शुरुआत करने की जरूरत है। एक बार के लिए हम सभी कमियों को दूर कर लेंगे अगर हम एक बार बेसिक से सारी चीजों को कवर कर लेंगे और एक सही प्रॉपर गाइडेंस मार्गदर्शन में, ठीक है। तो एलवाई लाइव कोड से आपको मार्गदर्शन मिलेगा, कभी भी ज्वाइन कीजिएगा, आपको फुल ऑन हेल्प करेंगे हम, ठीक है। तो मेरे को आइडिया नहीं है जूलॉजी के बारे में, लेकिन रिजल्ट इतना अच्छा नहीं है। जो बेस्ट ऑप्शनल अभी तक, जो सबसे बेस्ट अगर ऑप्शनल मेरे से पूछो, अगर चार मेरे से नाम पूछो, हिंदी इंग्लिश दोनों के लिए बता रहा हूं, कंबाइंड में बता रहा हूं, तो सबसे बेस्ट चार हैं। सोशियोलॉजी समाजशास्त्र एक नंबर, एक political science and IR international relation यानी कि पीएसआईआर ऑप्शनल, राजनीति विज्ञान एवं अंतरराष्ट्रीय संबंध ऑप्शनल, ज्योग्राफी भूगोल, ठीक है, और पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन लोक प्रशासन। ये चार सबसे ज्यादा रिजल्ट देने वाले ऑप्शनल हैं, सबसे ज्यादा रिजल्ट यहां से होता है। इनके अच्छे एजुकेटर्स भी मिल जाते हैं, इनका मटेरियल भी मिल जाता है, इंटरेस्टिंग भी है, मजेदार भी है, पढ़ने में मजा भी आता है, नंबर भी अच्छा मिलता है, टॉपर्स भी रहे हैं यहां से, ठीक है। और UPSC की वेबसाइट ओपन कर लेना, उसमें उनकी ईयरली रिपोर्ट आती है, वार्षिक रिपोर्ट्स आती हैं, उस वार्षिक रिपोर्ट में चेक कर लेना किस ऑप्शनल से कितने सिलेक्शन हुए, पिछले दस साल के सिलेक्शन उठा लेना। यही चार ऑप्शनल हैं जिनमें सिलेक्शन है, भर भर के सिलेक्शन है, सबसे ज्यादा सिलेक्शन है और कंसिस्टेंट रहते हैं, कंटिन्यूअस एक सौ तीस से डेढ़ सौ के बीच में होते हैं। सोशियोलॉजी पिछले तीन साल से थोड़ा ऊपर उठा है, पहले नहीं था, लेकिन अब वो भी इसी श्रेणी में आ गया, एक सौ तीस से डेढ़ सौ के करीब रिजल्ट आपको देते हैं। ये चार ऑप्शनल जो है फिलहाल सबसे ज्यादा रिजल्ट देने वाले हैं। बाकी अच्छा वही है जिसमें आपका इंटरेस्ट बन जाए, आपको अच्छा मटेरियल, अच्छा टीचर बन जाए, मिल जाए और आपको फुल कॉन्फिडेंस हो कि हाँ इसमें तो मैं फोड़ दूंगा, इसमें तो मैं कर दूंगा, इसमें तो मेरे को कोई छू, छू ही नहीं सकता, ऐसा मेरा लेवल है, तो बिंदास लो, कोई भी ऑप्शन लो, खराब कोई नहीं है। मैंने आपको रिजल्ट के बेस पर चार बताए हैं बस। पंद्रह अगस्त से क्लास स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है। स्वाति दोबारा से पूछो क्या पूछ रहे हो, मैंने ऊपर निकल गया। पंद्रह अगस्त से क्लास स्टार्ट कर रहे हैं, फिफ्टींथ अगस्त से, ठीक है। पंद्रह अगस्त से ऑप्शनल अपना स्टार्ट होगा। Political science and international relations, PSIR और लोक प्रशासन, दोनों ऑप्शनल अल्टरनेट डेज पर चलेंगे। एक दिन पॉलिटिकल साइंस, एक दिन पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, एक दिन राजनीति विज्ञान, एक दिन लोक प्रशासन, ऐसे क्लासेस होगा। तो वो हिंदी मीडियम का रिजल्ट खराब नहीं आता है, वो एक ऐसे हवाइयां, एक अफवाहें सी फैला रखी है। तीन चार कारण है, तीन चार फैक्टर है, समझिएगा, बड़े ध्यान से समझिएगा, क्योंकि ये सवाल बहुत सारे लोग पूछते हैं। मैक्सिमम लोगों का सवाल होता है कि सर हिंदी मीडियम में रिजल्ट नहीं आता, मीडियम चेंज कर ले, इंग्लिश में चले जाएं। और मैंने देखा है हजारों बच्चों बेवकूफों की तरह हिंदी छोड़ करके इंग्लिश में भाग जाते हैं। इंग्लिश आती नहीं, लेकिन क्या कि इंग्लिश में सिलेक्शन हो रहा है तो इंग्लिश ले लेते हैं। भाई लेने भर से थोड़ी सिलेक्शन हो जाएगा, लिखोगे कैसे? जब आती नहीं तो कैसे लिखोगे? मेन तो तुम्हारे स्किल होंगे ना, आंसर राइटिंग के स्किल, कि दिमाग में एकदम से क्वेश्चन पड़ा, थॉट प्रोसेस आया, चीजें आई, आइडिया आया, इंटरलिंक किया और उसको तुरंत कागज पर उतार दिया, क्वेश्चन को लिख दिया। किस लैंग्वेज में लिख पाओगे? उस लैंग्वेज में ही लिख पाओगे ना जिसमें कंफर्टेबल हो, जिसमें पढ़े हो, फ्लुएंट हो, लिखने का तरीका है। अब केवल भेड़चाल देखते हुए कि भैया इंग्लिश से हो रहा है तो इंग्लिश ले लेते हैं, लिख ही नहीं पाओगे तो कहां होगा? तुम्हारा तो जो रहा सहा चांस था वो भी चला गया। देखो तीन चार कारण रहे हैं जिससे रिजल्ट नहीं हुआ, तीन चार कारण समझिए। सबसे पहला कारण, हिंदी मीडियम के छात्र छात्राओं की संख्या कम है, कम है, ये रियलिटी है। अगर मान लेते हैं कि दस लाख लोग फॉर्म भरते हैं, ठीक है, दस लाख लोगों ने फॉर्म भरा, तो भाई इसमें आठ लाख से ज्यादा लोग इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट हैं। अब सोचो आठ रेसो दो का, आठ पॉइंट टू का रेसो है, आठ लोग इंग्लिश मीडियम के हैं, दो लोग हिंदी मीडियम के हैं, दो से भी कम ही है।
तो भाई ज्यादा सिलेक्शन किसका आएगा? जिसकी ज्यादा संख्या होगी वहीं से होगा, सीधी सी बात है, ऑब्वियस सी बात है। अब हिंदी मीडियम और इसका एक रिजल्ट, एक उदाहरण मैं आपको देता हूं। हमारा जो हिंदी बेल्ट है वो थोड़ा सा मध्यम वर्गीय परिवार से और लोअर लोअर मिडल यानी कि निम्न मध्यम वर्ग परिवार से बिलोंग करता है, या बीपीएल कैटेगरी में बहुत ज्यादा होते हैं उत्तर भारत में, खास करके हिंदी मीडियम की जो बेल्ट है तो वो उस परिवार से है। अब उनमें प्रॉब्लम क्या होती थी? पहली प्रॉब्लम तो ये आती थी कि इतनी क्षमता नहीं होती थी, इतना फैमिली बैकग्राउंड या सपोर्ट नहीं होता था पैसे का कि कोचिंग करने के लिए, तैयारी करने के लिए दिल्ली आ जाएं। क्योंकि भाई दिल्ली आते ऑफलाइन कोचिंग एक साल की फीस डेढ़ से दो लाख रुपए, ऑप्शनल और जीएस मिलाकर एक डेढ़ से दो लाख, दो लाख मान करके चलो मोटा मोटा फीस फीस, और एक साल से काम नहीं चलेगा, दो साल करना पड़ेगा कम से कम, तो लगभग तीन लाख के करीब आपकी फीस हो गई दो साल की, वो भरे, और दो साल तक आपको रहना भी पड़ेगा दिल्ली में। सस्ती जगह नहीं है, बहुत महंगी जगह है, किराया बहुत महंगा है, इतने से काल कोठरी जैसे कमरे का किराया भी दस दस ग्यारह हजार है, और फिर खाना पीना रहना सहना, तो पंद्रह सोलह हजार रुपए महीने के किराया और खाने का आप मान करके चलो कहीं गया ही नहीं, तो साल के दो लाख रुपए आपके खाने पीने और रहने के चले गए। दो साल रुकना है तो चार लाख सीधा ये मान लो, तो दो साल के लिए आपको ऑलमोस्ट सात से आठ लाख रुपए खर्च करने, और जिनकी फैमिली इनकम ही, ईयरली इनकम ही एक लाख नहीं है, आठ लाख कहां से खर्च करेंगे? तो हिंदी बेल्ट तैयारी के लिए आ ही नहीं पाता था। एक सबसे बड़ा कारण यह था, अच्छी क्वालिटी की एजुकेशन लेने नहीं आ पाता था पहले ऑफलाइन में। और इसका सबसे बड़ा उदाहरण मैं देता हूं, दो जगह हैं कोचिंग के, दो हब हैं। अगर दो हब की बात करते हैं तो इसको समझिए, कोचिंग के दो हब हैं, एक है राजेंद्र नगर, ठीक है, राजेंद्र नगर है, और एक है मुखर्जी नगर। मुखर्जी नगर, इसको समझिए, राजेंद्र नगर जो है वो अंग्रेजी माध्यम के लिए है, ठीक है, मुखर्जी नगर जो है वो हिंदी माध्यम के लिए है, हिंदी मीडियम के लिए है। अब इसको मैं आपको साबित करता हूं, देखो कैसे। राजेंद्र नगर में केवल एक ही इंस्टीट्यूशन में तीस से पैंतीस हजार बच्चे पढ़ते हैं, केवल एक ही, वो कैसा भी होगा तीस पैंतीस हजार तक बड़े बड़े बैच चलते हैं, हजार हजार पंद्रह सौ पंद्रह सौ बच्चों को एक ही क्लासरूम में बाकायदा हॉल बना करके बिठा करके उसमें पढ़ाया जाता है, एलईडी प्रोजेक्टर लगा करके, टीचर नहीं दिखता, इतनी बड़ी भीड़ रहती है, सिनेमा हॉल की तरह होता है, स्क्रीन पर ही सारा चीजें चलती हैं। एक ही कोचिंग इंस्टीट्यूशन में इतने बच्चे आ जाते हैं। और हिंदी मीडियम की पूरी मुखर्जी नगर की सारी कोचिंग जितनी भी है सबको मिला लो, तो नए बच्चों की बात कर रहा हूं जो हर साल नए आते हैं, पांच हजार के करीब भी नहीं बनते। सोचो, पूरे राजेंद्र नगर में हर साल कई लाख की संख्या में बच्चे कोचिंग के लिए आते हैं, लाखों की संख्या में आते हैं। एक ही इंस्टीट्यूशन का बताया कि तीस पैंतीस हजार तो एक में ही हो जाते हैं, लाखों की संख्या में आ जाते हैं वहां पर। यहां पर कुल संख्या होगी लाखों के अंदर, और यहां पर कुल संख्या 5000 नहीं पार करी। नए स्टूडेंट्स की बात करें, जो पुराने रुके हुए वो नहीं, नए जो हर साल आते हैं, नए सिरे से जीरो से पढ़ना चाहते हैं, पांच ही हजार है। अब इनका कंपटीशन है लाखों के साथ। क्वालिटी एजुकेशन केवल इतने ही लोग ले रहे हैं, कंप्लीट एजुकेशन। और जो बाकी हमारी हिंदी बेल्ट है जो नहीं आ पाई पैसे के अभाव में, वो खुद से पढ़ रहे हैं बिना गाइडेंस के और कुछ भी पढ़ रहे हैं। सिलेक्शन किसका होगा भाई? जो ज्यादा कर रहे हैं उसका होगा। ये एक रीजन था, लेकिन इस रीजन को ऑनलाइन ने समाप्त कर दिया। अब ये चीज समझो, जब से ऑनलाइन माध्यम, जैसे ऑनलाइन जो प्लेटफॉर्म्स जब उभरे हैं, डिजिटल क्रांति हुई है भारत में एजुकेशन के मामले में खास करके, और अनअकैडमी का इसमें बड़ा रोल रहा है घर घर तक एजुकेशन पहुंचाने में। अब हमारे गांव के सबसे लोअर बीपीएल फैमिली का बच्चा भी, वो भी बैठ करके क्लास देखता है सेम टीचर से, जिस टीचर से पढ़ने के लिए लोग दिल्ली आकर के 2 लाख रुपए 3 लाख रुपए देकर के एडमिशन लेते थे, वही क्लास, वही चीज, वही टीचर यूट्यूब में फ्री में करा देता रहे, उस बच्चे तक भी एजुकेशन पहुंच रही है। तो अब ये संख्या जो 5000 की थी, ये 5 लाख से ऊपर हो जाएगी है, बढ़ने में देर नहीं लगी, 5 लाख 50 लाख सब बच्चों तक अब एजुकेशन पहुंच रही है। लेकिन ये डेवलपमेंट जो है ना, ये पिछले 2 साल में हुआ है, पहले नहीं था। अब ये परिवर्तन हुआ है पिछले 1-2 साल से हुआ है। अब इस परिवर्तन का रिजल्ट आने में टाइम लगेगा, ये ध्यान रखिएगा। एकदम से रिजल्ट में बदलाव नहीं होता है, परिवर्तन में समय लगता है, एकदम से परिवर्तन नहीं होगा। तो पिछले 2 साल से डिजिटल क्रांति आई, अब हिंदी मीडियम के बच्चों को घर बैठे एजुकेशन मिल रही है बढ़िया टीचर से, क्वालिटी वाले टीचर से। और अगर उनको उसमें भी समय बचाना है, कम समय में तैयारी करनी है और बेस्ट तैयारी करनी है, तो सब्सक्रिप्शंस भी हैं, बहुत सारे प्लेटफॉर्म देते हैं अलग अलग फीस में, अनअकैडमी भी प्रोवाइड करते हैं, है ना, और बहुत मिनिमम फीस में। सोचो ऑफलाइन के लिए एक साल के लिए आप 2 से 2.5 लाख फीस देते हैं, अनअकैडमी 51,000 एक साल के लिए, सबके लिए अफोर्डेबल बना दिया। तो बच्चे कोर्स भी बाई करके सीरियस कैंडिडेट वहां पर आकर के पढ़ रहे हैं, टाइम बचा रहे हैं, हाईएस्ट एजुकेशन क्वालिटी ले रहे हैं। आने वाला 2023 में आपको बता रहा हूं, 2021-22 में परिवर्तन नहीं आएगा, 2023 में आपको बता रहा हूं, 2023 यहां से परिवर्तन दिखेगा आपको, यहां से बदलाव दिखेगा। क्योंकि पिछले 1-2 साल से जो नई जनरेशन यहां पर ऑनलाइन स्टडी कर रही है, तैयारी कर रही है, वो 2 या 3 साल का लगता है समय तैयारी करने में, उसमें वो परिपक्व हो जाएगी। 2023 का एग्जाम, उसका रिजल्ट आएगा 2024 में, 24 के अंदर देख लेना हिंदी मीडियम का रिजल्ट ऐसे छलांग मारेगा ऊपर, बढ़ करके आएगा, ऊपर उठ करके आएगा। डिजिटल क्रांति, ऑनलाइन मीडियम इसके कारण, अफोर्डेबल एजुकेशन उसके कारण, पीछे नहीं है अब हिंदी मीडियम। तो उस मेंटेलिटी से निकल जाओ कि हिंदी मीडियम का नहीं होता, हिंदी मीडियम में नहीं करेंगे। वाहियात बात है, बकवास बात है। फैक्ट्स पर चीजों को, फैक्ट्स देखो, तथ्य देखो, रीजन क्या रहे हैं, है ना। और एक और रीजन रहा है, ये भी समझिए, हमारी जो इंडियन सोसाइटी है ना, इंडियन सोसाइटी में गर्ल्स के ऊपर, लड़कियों के ऊपर बहुत ज्यादा रिस्ट्रिक्शन है, खास करके उत्तर भारत में जो हिंदी मीडियम की बेल्ट है, वहां पर आज भी लड़कियों को जींस पहनने नहीं दिया जाता। आपको क्या लगता है कि वो उनको दिल्ली भेजेंगे? चाहे कितने अच्छी फैमिली का हो फिर भी दिल्ली नहीं भेजने देते। भाई लड़की बाहर जाएगी बिगड़ जाएगी, ये थॉट होता है। इंग्लिश मीडियम वालों का ऐसा थॉट नहीं, वो थोड़ा फ्रीडम देते हैं, खास करके साउथ इंडिया में बहुत फ्रीडम मिलती है उनको। उत्तर भारत में हिंदी बेल्ट में आज भी मानसिकता थोड़ी ऐसी है। अब बताओ, जो बच्ची पढ़ना चाह रही है, जो मेहनत करना चाह रही है, लेकिन उसको जाने नहीं दिया जा रहा, तो वो कैसे तैयारी करे? करना चाहती है लेकिन मौका नहीं मिल पा रहा, तो खुद से ही जैसे तैसे करके तैयारी करके एग्जाम दे रही है, है ना, नहीं हो पाता। लेकिन अब ऑनलाइन आ गया तो उस बच्चे के लिए भी घर पे बैठ करके, अपने ही घर में रह करके सारी चीजें सीखने को मिल रही है, वहीं पर बदलाव लाएगी वो बच्ची। जब वो बनेगी आईएएस ऑफिसर, आईपीएस ऑफिसर, एसडीएम कुछ भी बनेगी, तो उसको पता है कि उसकी समस्याएं उसने क्या झेली, बदलेगी वो दुनिया को, है ना। ऐसे लड़के, ऐसे बच्चे जो वहां पर फीस के अभाव में नहीं जा पाए, लेकिन उस समस्याओं का सामना किया, लेकिन यूट्यूब से और यहां से अफोर्डेबल फीस में एडमिशन लेकर के पढ़े, पास होंगे, कामयाब होंगे। जब आईएएस आईपीएस बनोगे तो इन सभी समस्याओं को दूर करने के लिए काम करेंगे, बाकी बच्चों की मदद करेंगे। समाज बदलेगा, सोसाइटी बदलेगी, रिजल्ट बदलेगा। 2024 का इंतजार कीजिए बस, 2023 का एग्जाम होने दीजिए, 2024 में मैं आपको श्योरिटी दे रहा हूं, हिंदी मीडियम का जो रिजल्ट है ना, जो तीस, तीस की संख्या है, ये 200 पार जाएगा, 200 पार करेगा, 150 200 पार करेगा, क्रांति होगी वो क्रांति। और उसमें, लेकिन उसके लिए आप सब लोगों को भी यहां पर वो देना पड़ेगा, सपोर्ट आपको भी देना पड़ेगा, ठीक है, आपको भी सब शेयर करना पड़ेगा, ठीक है, क्लियर। अब इसको लेकर के डाउट में रहना ही नहीं कि मैं हिंदी लूं कि इंग्लिश लूं, वो मीडियम लो जिसमें लिख सकते हो और फर्राटेदार लिख सकते हो, दिमाग में सोच आया लिख दी, है ना। कैरियर मत डुबाओ इंग्लिश के चक्कर में, वो चक्कर सोच करके कि भाई हिंदी में नहीं हो रहा इंग्लिश में चले। हजारों बच्चों का कैरियर मैंने डूबते देखा है। वो क्वेश्चन पेपर देखते हैं, क्वेश्चन दिखते हैं, इंग्लिश में फ्लुएंट नहीं है, लिखना नहीं आता, सोचने में पड़ जाएंगे, आधा घंटा सोचने में लग जाएगा क्या लिखूं एक वर्ड, है ना, फ्लुएंट ही नहीं है, नंबर ही नहीं मिलेगा, क्वेश्चन ही नहीं कर पाओ, पांच छह सात क्वेश्चन करने से नहीं मिलेगा, सारे क्वेश्चन करने पड़ेंगे और अच्छे से करने पड़ेंगे। तो जिस लैंग्वेज में फ्लुएंट हो, लिखने में ध्यान रखना, लिखने में, राइटिंग करने में, चाहे बोल ना पाते हो लेकिन समझ लेते हो अच्छे से और लिख लेते हो अच्छे से, वही लैंग्वेज आपके लिए परफेक्ट है। फिर चाहे वो इंग्लिश हो, फिर चाहे वो हिंदी हो, उसमें कोई बदलाव नहीं करना है, कंफ्यूजन में जाना ही नहीं। ये मत देखो किसका किसमें हुआ, ठीक है, ये देखो कि तुम किसमें कर सकते हो।
वो होगा। और हिंदी मीडियम का रिजल्ट आएगा, बढ़ेगा। 2024 आपका है, जो अभी नई जनरेशन चल रही है ना टाइम के साथ, जो पिछले एक साल से दो साल से ऑनलाइन तैयारी कर रही है, 2024 में रिजल्ट देगी वो। 24, 25, 26 आपका ही रिजल्ट है। हिंदी मीडियम का बहुत बढ़िया वाला रिजल्ट रहेगा। टॉपर्स में भी आओगे, है ना, टॉप 100 में आओगे, टॉप 50 में आओगे। आप भी आते हैं, लेकिन तब संख्या बढ़ जाएगी, लेकिन एकदम से नहीं होगा। थोड़ा सा पेशेंस आपको भी रखना पड़ेगा, पेशेंस रखो, है ना, गलत डिसीजन से बचो, एक सही मार्गदर्शन में चलो, भेड़ चाल में मत घुसो। रास्ता कठिन है, डगर कठिन है, लेकिन कठिन रास्ते को पार करके ही मंजिल पाने का आनंद है। मंजिल पाने का मजा तभी है जब मेहनत से प्राप्त किया जाए। कुछ भी चीज ऐसे ही हासिल हो जाती है ना, वैल्यू नहीं है, काम करने का मजा भी नहीं है, लेकिन उसको जब हम पूरे जी जान से शिद्दत से पाते हैं तो उसकी वैल्यू करते हैं, आगे तक बदलाव लाते हैं, सोसाइटी में बदलाव लाते हैं, वो सब लोग आप काम करेंगे, ठीक है। और कोई सवाल आपका, कोई और सवाल हो, कोई डाउट हो, आप मेरे से पूछ सकते हैं। तो इसी बात पर जरा जोश दिखा दो, हाउस द जोश, कैसे है जोश? एक हाई जोश का एक बार आना चाहिए कि हाई सर, हिंदी मीडियम का जोश दिखाओ जरा भाई, कम से कम इतना तो कर सकते हो, जोश में तो रह सकते हो, मोटिवेटेड तो रह सकते हो, हिम्मत नहीं हारनी है, जोश में रहो, पॉजिटिव रहो। बाकी दुनिया तो आपको नीचे गिराने के लिए लाख कोशिश करेगी, वो तो हम पर है ना कि हम गिरे कि नहीं गिरे। हम गिरेंगे ही नहीं तो दुनिया को खींचने दो, हम तो आगे बढ़ना है, पॉजिटिव रहेंगे। तो हाई एनर्जी के साथ पॉजिटिव रहते हुए आगे बढ़ना है। समस्याएं आती हैं, आने दो, लगातार कंसिस्टेंटली मेहनत करते चले जाओ, हो जाएगा, बिल्कुल होगा। एक हाई आंसर दीजिए, ठीक है। हाँ, यूट्यूब पर मेरी बहुत सारी अवेलेबल हैं क्लासेस, बहुत सारी क्लासेस हमारी अवेलेबल हैं यूट्यूब पर। एनसीईआरटी मैंने कंप्लीट करा रखी है, सिक्स से टेंथ की थर्टी ओवर की वीडियो मिलेगी, देखना। अनअकैडमी की हिस्ट्री की सबसे ज्यादा देखी जाने वाली क्लासेस अगर किसी की है, मेरी ही है। आपको शायद इसका पता नहीं है क्योंकि मैं थोड़ा कम कम क्लासेस लेता हूं, ज्यादा नहीं लेता हूं, रेगुलर नहीं आ पाता हूं, लेकिन जितनी ली हैं उससे बढ़िया क्वालिटी कहीं है ही नहीं। यूट्यूब छान मार लेना। इस चैनल की जो टॉप तीन क्लास है, टॉप थ्री क्लास सबसे ज्यादा देखी जाने वाली क्लासेस मेरी ही है। चैनल पर जाकर के सर्च कर लेना, देख लेना, मिलियंस में व्यू है। क्यों? क्योंकि क्वालिटी बहुत गजब की है, कंटेंट बहुत ईमानदारी से पढ़ाया, बहुत डिटेल में पढ़ाया है, वैसा कंटेंट अवेलेबल ही नहीं है कहीं, इसीलिए है।
और बहुत बड़ा अंतर है टॉप तीन के बाद के वीडियोस में और मेरे बहुत बड़ा गैप है, है ना, खूब सारे वो हैं, तो उनको देखो, आपको मिल जाएंगे। मेरे नाम से सर्च करो बस, Lalit Yadav Unacademy, एनसीईआरटी मिल जाएंगी सारी आपको, मैराथन क्लासेस तीस तीस पैंतीस पैंतीस घंटे की, internal security, disaster management complete करवा रखा है, ठीक है। M Laxmikant 72 चैप्टर कंप्लीट हो गए हैं, बाइलिंगुअल स्टार्ट कर दिया है 1 पीएम से, बाइलिंगुअल m laxmikant polity पहला चैप्टर कंप्लीट करवा दिया है, सेकंड चैप्टर कल है 1 पीएम पर, 1 पीएम पर क्लास होती है। आईआर इंटरनेशनल रिलेशंस उसको मैंने कंप्लीट करवा दिया था, सारा का सारा कंप्लीट करवा दिया था, 50 लेसन थे, 50 क्लास थी, लेकिन दिक्कत क्या हुई कि कुछ तकनीकी समस्याएं हुई और कुछ पॉलिसीज ऐसी आई जिसके कारण बहुत सारी क्लासेस को प्राइवेट कर दिया गया। मैं नहीं करता हूं, वो ऑर्गेनाइजेशन का डिसीजन, वो हो गई, प्राइवेट हो गई, ठीक है। लेकिन वो सारी की सारी क्लासेस मैं दोबारा से करवाऊंगा, फिर से करवाऊंगा, नए सिरे से करवाऊंगा, कंप्लीट करवाऊंगा। और इसीलिए मैं फोकस भी करता हूं आप सब पर कि लाइव क्लास देखें, मेरी क्लास तो कम से कम लाइव देखें, क्योंकि बाद में मेरे को भी नहीं पता है कि प्राइवेट होगी कि नहीं होगी, ठीक है। लेकिन लाइव देख लोगे तो छप जाएगी दिमाग में एकदम बिल्कुल, फिर आपको दोबारा से वो कॉन्सेप्ट पढ़ने की जरूरत पड़ेगी नहीं। एक बार रिवीजन जरूर करना पड़ेगा, लेकिन चीजें क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। तो आईआर मैं आपको दोबारा से करा दूंगा, सारी आईआर करवा दूंगा, कंप्लीट इंटरनेशनल रिलेशंस जो है स्टार्टिंग से मैं करा दूंगा, बेसिक से एकदम बिल्कुल थ्योरीज से, सिद्धांतों के साथ से वो आपका हो जाएगा, ठीक है। देखो 2023 में अगर आपको एग्जाम देना है स्वाति, तो सब्सक्रिप्शन का टाइम अभी सही है, 2 ईयर का कोर्स ले लेना, ठीक है, 2 ईयर्स, 2 साल का आइकॉनिक कोर्स लेना, ठीक है, आइकॉनिक कोर्स ले लेना, क्योंकि एक साल कोर्स पूरा होने में लगती है, बाकी का टाइम आपका रिवीजन होने में, टेस्ट देने में, ठीक है, रेगुलर रिवाइज करने में, अपडेट होने में लग जाता है। तो 2 साल की तपस्या एग्जाम पास करवा सकती है आपको प्रॉपर। और अपना एल वाई लाइव कोड लगाना, इस कोड को भूलना नहीं है, यह आपकी सफलता का कोड है, L Y L I V E. इसी रेफरल कोड को अप्लाई करके ज्वाइन कीजिएगा, कभी भी अनअकैडमी का कोर्स ज्वाइन करें, एल वाई लाइव कोड लगाइएगा, ठीक है। अरे क्यों शोभित शुक्ला शादी करवा करके परेशान होने आए तेरे को, है जिंदगी प्यारी नहीं है, जिंदगी से मन भर गया है ना, शादी करवा दीजिए, फिर उसके बाद कहोगे कि सर शादी तो कर ली, अब सर तलाक करवा दीजिए, अब संभाला नहीं जाता, संभाला नहीं जाता, है ना, हर चीज पर रिस्ट्रिक्शन लग गई, ए जी इधर क्यों जा रहे हो, ए जी फोन किसका आया, इस लड़की की फोटो कैसे देख ली, ए जी बच्चे की पोटी साफ करो, है ना, ए जी चलो डोगी को घुमा करके लाओ, ए जी जरा झाड़ू लगा दो, है ना, ए जी चलो घूमने चलते, बारिश का मौसम है, पढ़ लो, शादी वादी का टाइम बाद का है, जब मैच्योर हो जाओगे, है ना, एक मैच्योरिटी की एज आ जाएगी, उसके बाद शादी भी कर लेना। अभी करके क्या करोगे, अभी पढ़ाई पर दो, अब तो यंग हो, देश के लिए समय दो, परिवार को समय दो, माता पिता के लिए कुछ करो, है ना, अपने लिए कुछ करो, सोसाइटी के लिए कुछ करो। और जब एक मैच्योरिटी की एज आए थर्टीज के अराउंड, थर्टी, थर्टी प्लस के अराउंड, उस समय जब मैच्योर हो जाओ, एक जॉब हाथ में हो, सिक्योर जॉब, अच्छा कमाते हो, है ना, थोड़ा प्रेस्टीजियस वो हो, तब कर लो शादी। किस चीज की जल्दी है, है ना। ना पर्सनल एक्सपीरियंस है नहीं, मतलब हमारे आसपास के जितने भी एक्सपीरियंस है वो सब मिल जाते हैं ना, देख लेते हैं ना। मम्मी पापा को तो हम देखते ही हैं, सबसे बड़ा एक्सपीरियंस तो वही होता है, सबके मम्मी पापा वही आइडियल होते हैं, उन्हीं को देखते हैं। फिर बाकी सारे रिश्तेदार, अड़ोस पड़ोस, तो आइडिया तो लग ही जाता है इंडियन सोसाइटी में किस तरीके की चीजें होती हैं, ठीक है। हिंदी साहित्य भाई मैं पढ़ाता ही नहीं हूं, मैं नहीं पढ़ाता हूं, ठीक है। चुनाव कानून चैप्टर नंबर 72 ढूंढ लेना, चैप्टर, चैप्टर नंबर 72 पे है, ठीक है। बच्चे मेरे बहुत हैं, ठीक है, मेरे 250-300 के करीब बच्चे हैं। अब ऐसे मत समझ लेना कि सर कैरेक्टरलेस हैं, 250-300 बच्चे, सर आप भी ना कैसी बात करते हो, 250-300 कहां से, क्या राज, ऐसा नहीं है। मतलब मैं एक एनजीओ रन करता हूं Lalit Yadav की पाठशाला नाम से, और जो स्लम के बच्चे हैं, जो सड़क पर बच्चे हैं, जो बैगिंग करते हैं, भीख मजबूरी में मांगना उनको पड़ रहा है, घर नहीं है रहने को, सड़क पर रोड पर सोते हैं, है ना, नशे के शिकार हैं, चोरी चकारी में लिप्त हैं, उन बच्चों के लिए मैं काम करता हूं अपने दम पर, अकेले दम पर, अपने ही जो भी मेरी सेविंग्स होते हैं, जो भी मेरा पैसा होता है, थोड़ा मैं अपना वहां पर लगाता हूं, without any funding, without any support, किसी से कुछ भी लिए बिना, एक पैसा नहीं लिया जाता है, कुछ भी नहीं। उनको डायरेक्ट खुद जाता हूं, टाइम देता हूं उनको, समय दे करके उनको चीजें सिखाता हूं, है ना, उनकी जिंदगी बदली है। ढाई सौ, तीन सौ, तीन सौ प्लस बच्चों का एडमिशन, 300 से ज्यादा बच्चों का एडमिशन जो है वो मेरे नाम से चलता है स्कूल में, ठीक है। और प्रॉपर उनको रेगुलर मेंटेन मैं करता हूं, उनके पास जाना, उनको समझाना। वो ऐसे बच्चे जो पहले चोरी करते थे, झूठ बोलते थे, भीख मांगते थे, नशे के शिकार थे, जिंदगी पूरी कायापलट हो गई है उनकी, बदल गई है पिछले 7-8 साल के अंदर, है ना। अब रेगुलर स्कूल जाते हैं, पढ़ते हैं, फर्स्ट आते हैं भाई स्कूल में, बोर्ड में फर्स्ट आते हैं, स्पोर्ट्स में फर्स्ट आते हैं, एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज में ऐसे ऐसे कमाल कर जाते हैं जो लोग बड़ी बड़ी एकेडमी ज्वाइन करके नहीं करते। डांस में, है ना, जिम्नास्टिक में, रेस में, क्रिकेट में, फुटबॉल में, कबड्डी में, इन सब चीजों में लड़के और लड़कियां सभी। इनका प्रूफ है मेरे पास, प्रूफ देखना है तो Lalit Yadav की पाठशाला के नाम से मेरा इंस्टाग्राम है, उसको फॉलो कर लीजिए। और Lalit Yadav की पाठशाला के नाम से ही मेरा फेसबुक पेज है, उसको फॉलो कर लीजिए। वहां पर ये सब के लाइव वीडियोस डाले हुए हैं इन बच्चों के, मैंने इनके टैलेंट के, इनकी पहले की कैसी कंडीशन थी, अब कैसे हो गए, लाइव सारे डाले हुए हैं, विदा कोई एडिटिंग नहीं, लाइव। Lalit Yadav की पाठशाला फॉलो करो फेसबुक पर, इंस्टाग्राम पर, ठीक है, उसको फॉलो करो और वो देखो कि कैसे सोसाइटी में चेंज ला सकते हैं हम। और चेंज लाने के लिए आपके को पैसे की जरूरत नहीं है, वो सब बहाना है कि पैसा चाहिए, ये है, इच्छा शक्ति चाहिए, डेडिकेशन चाहिए, बस समय चाहिए। Time is money, knowledge is power, time is money. ज्ञान सबसे बड़ा धन, सब सबसे बड़ी शक्ति है और समय सबसे बड़ा धन है। समय दो, ज्ञान दो, समय और ज्ञान ये दोगे सब कुछ बदल सकते हो, उससे बड़ा चीज कुछ नहीं है। तो यही करते हैं हम, समय का दान है ना, ज्ञान का बंटवारा, उनमें बांटना, ये सारी की सारी चीजें करते हैं। फॉलो करो जरा Lalit Yadav की पाठशाला को, इंस्टाग्राम और फेसबुक जरूर देखना सबके सब लोग, बहुत मोटिवेशन मिलेगा आपको। और जब आप आईएएस ऑफिसर बनोगे, आईपीएस ऑफिसर बनोगे, कुछ भी एक अच्छे अधिकारी बनोगे, तो आपको भी ऐसे चेंज लाना है, सोसाइटी में बदलाव लाना है। उस बदलाव को लाने के लिए आपको काम करना है, है ना। केवल इसीलिए नहीं कि पैसा है, पावर है, नाम है, गाड़ी है, बंगला है, धन दौलत है, है ना। सोसाइटी के लिए काम करना है, लोगों के लिए भलाई, जो परेशानियां आपने फेस की हैं वो किसी और को ना फेस करनी पड़े, उसके लिए काम करना है, तो वो आप कर पाएंगे, उसको देखना, ठीक है। Lalit Yadav की पाठशाला आज ही जाकर के फॉलो करेंगे सब लोग, आज ही देखेंगे इंस्टाग्राम, फेसबुक पर और यूट्यूब पर भी इसी नाम से हूं मैं, Lalit Yadav की पाठशाला। टेलीग्राम चैनल भी यही है, वहां से आपके लिए फ्री पीडीएफ का इंतजाम है, सबके लिए फ्री पीडीएफ, हिंदी की भी, बाइलिंगुअल भी, ठीक है। और केवल क्लास की पीडीएफ नहीं, बल्कि Yojana magazine, Kurukshetra magazine, newspaper, Dainik Jagran, the Hindu, सब फ्री में अपलोड करता हूं वहां पर, तो उसको ज्वाइन कर लो, आपके लिए रेगुलर चीजें अपलोड होती रहती है वहां पर, ठीक है। टेलीग्राम चैनल का नाम है unacademy lalit yadav की पाठशाला, उसको ज्वाइन कीजिए और वहां पर मेरी पर्सनल डिटेल्स भी आपको मिल जाएंगी। आप डायरेक्ट मेरे से बात करना चाहते हैं कॉल पर कर सकते हैं, ठीक है, वो भी आपको मिल जाएगा, तो वहां से गाइडेंस भी आपको मिल जाएगी, ठीक। चलिए, L Y live referral code जरूर। मेरा एनजीओ जो मैं वर्क करता हूं, मैं दिल्ली में काम करता हूं, मैं दिल्ली ही रहता हूं, तो दिल्ली में ही काम करता हूं, कहीं और बाहर तो जा ही नहीं पाता हूं मैं। तो दिल्ली के ही एरिया में जहां पर भी जगह मिलती है, जहां पर भी लगता है कर सकता हूं, वहां पर जाकर के हम काम अपना कर देते हैं, ठीक है, जाकर के करके आ जाते हैं बस। और आप सबको मोटिवेट करने के लिए उसको लाइव करते हैं फेसबुक पर, इंस्टाग्राम पर, यूट्यूब पर, ताकि आप जैसे स्टूडेंट जो बदलाव लाने वाले हमारे आने वाली पीढ़ी है, तो आप लोग भी कम से कम उसको देख करके मोटिवेट हों और आप भी बाद में जब आप सक्षम हो जाएं तो आप बदलाव करें।
इस तरीके से बदलाव करें, उसका मोटिव ये होता है। कई सारे लोग बोलते हैं कि यार तुम तो दिखावा करते, वो उसके लिए दिखावे के लिए नहीं है, वो इसलिए होता है कि ये चीज देख करके कुछ अच्छे लोग मोटिवेट होंगे, वो ऐसा काम शुरू करेंगे और वो उन्होंने अगर एक भी बच्चे की, एक भी इंसान की जिंदगी बदल दी तो मेरा लक्ष्य तो कामयाब हो गया, है ना। मैं अकेला ज्यादा को नहीं बदल सकता, लेकिन मेरे से जुड़ करके, मेरे से इंस्पायर होकर के या दूसरों को मैं कुछ समझा करके उनको भी कन्विंस कर सकता हूं कि तुम भी अपने आसपास करो, दूसरों की हेल्प करो, खुद से करो। और वो करने लग गए और उन्होंने एक एक की भी जिंदगी बदल दी, तो मेरा लक्ष्य तो पूरा हो गया। इसलिए सोशल मीडिया पर लाइव किया जाता है, फेसबुक पर, इंस्टाग्राम पर, यूट्यूब पर, ताकि आप लोग देखें, पता चले कि कैसे बदलाव ला सकते हैं। वो बदलाव वहां पर है, ठीक है। Lalit Yadav की पाठशाला, इसको देख लीजिए। योगेश सर मैं आपकी टेंथ की एनसीईआरटी पढ़ रहा हूं, एक ईयर में आप चेंज हो गए। अरे एक ईयर में बहुत चेंज हो गया, लॉकडाउन लगा। अब लॉकडाउन लगने के बाद क्या हुआ, घर में बैठे रहे, खाने पीने पर कंट्रोल किया नहीं, खूब खाया, खाने के बड़े शौकीन है, अब खाते चले गए, फिजिकल एक्टिविटी कम होती चली गई, <laughs> तो क्या करते हैं, थोड़ा मोटे होते चले गए, वेट आ गया, थोड़े बाल लंबे हो गए, थोड़े दाढ़ी लंबी कर ली, है ना। वो तो लुक चेंज कर लेंगे, जब बाल छोटे कर लेंगे, दाढ़ी छोटी कर लेंगे, फिर से पुराने लुक में आ जाएंगे। अपने लुक बदलते रहते हैं ना, कभी कोई लुक, कभी कोई लुक, कभी सर पर वो पट्टा बांध करके, बैंड बांध करके, नायक नहीं खलनायक हूं मैं, वो खलनायक वाला, इस तरीके की। तो जिंदगी ये बदलते रहना चाहिए, मजे से रहना चाहिए, एंजॉय करना चाहिए, जो सही लगे, जिससे दूसरे को नुकसान ना हो वो कर लेना चाहिए, परेशानी नहीं है, ठीक है। टेलीग्राम चैनल का नाम फिर से बता देता हूं, unacademy Lalit Yadav की पाठशाला, ठीक है। unacademy Lalit Yadav की पाठशाला टेलीग्राम चैनल है, ज्वाइन कर लीजिए सभी लोग, उसको शेयर कीजिए, अपने दोस्तों तक भी बताइए, सब कुछ मिलेगा वहां पर आपको, है। और हमारे वीडियोस को शेयर करें, नहीं करते हो आप लोग, मैंने देखा है इतना डिटेल से इतनी मेहनत करने के बाद भी शेयर नहीं करते हो आप लोग, पता नहीं क्यों नहीं करते। शेयर करो यार इसको, बहुत लोगों तक फैलाओ, पहुंचाओ, ताकि हमारा मोटिवेशन भी बना रहे, हमें भी लगे कि हाँ जो हम मेहनत कर रहे हैं वो बच्चों के लिए ठीक है, कुछ सीरियस बच्चे हैं उनके लिए मेहनत कर रहे हैं। तो शेयर करा करो, लाइक करा करो, कमेंट करा करो वीडियो खत्म होने के बाद, तो आपको वो मिलेगा। क्लासेस रेगुलर होती हैं एक बजे और नौ बजे, दो टाइमिंग मेरी क्लास का है, आपको रेगुलर मिलेगा। L Y live referral code, चलो अब खत्म करते हैं, टाइम हो गया है। L Y live referral code apply कीजिएगा आप सभी लोग जब भी अनअकैडमी का कोर्स ज्वाइन करें तो ये रेफरल कोड भूलना नहीं है, L Y L I V E, आपकी सफलता का code, L Y live referral code. जब भी कोर्स ज्वाइन करें अनअकैडमी पर किसी भी एग्जाम का कोर्स ज्वाइन करें, इस कोड को अप्लाई कीजिए, ठीक है। ये अपना कोड है, आपको और हमारे बीच का कनेक्शन इससे जुड़ा रहेगा। मैं आपको पर्सनली गाइड भी करूंगा, फीस में डिस्काउंट भी मिलेगा, ठीक है, और एग्जाम पास कराने तक पूरी जिम्मेदारी आपकी लेंगे, ठीक है। तो एल वाई लाइव रेफरल कोड को यूज कीजिएगा, लाइक शेयर कीजिएगा वीडियो को, कमेंट कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं एक बजे वाली बाइलिंगुअल क्लास में, जिसमें m laxmikant का सेकंड चैप्टर हम करने वाले हैं, मेकिंग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, संविधान का निर्माण। एक बजे क्लास होगी। टेलीग्राम चैनल पर मैं नोटिफिकेशन वीडियो का लिंक डाल दूंगा, उस पर से देख करके आ जाना। और कल रात में नौ बजे ट्वेल्थ क्लास की एनसीईआरटी की क्लास होगी, सेकंड चैप्टर, ठीक है, दो ध्रुवीयता का अंत, उसमें हम सोवियत संघ का विघटन, सोवियत संघ की प्रणाली, शॉक थेरेपी, ये सब चीजों को हम पढ़ेंगे, ठीक है। चलिए, तो आप सबको बेस्ट विशेष शुभकामनाएं मेरी तरफ से। आगे बढ़िए, ईमानदारी से मेहनत कीजिए, पॉजिटिव रहिए लाइफ में, नेगेटिव लोगों से, नेगेटिव विचारों से दूर रहिए, किनारे करके रखिए, अपने दिशा में, अपने गोल की तरफ बढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए। बाकी हम लोग आप सबके साथ ही हैं। आप सबको मेरी तरफ से शुभकामनाएं, आप सबको जय हिंद, जय भारत, let's crack it.